Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. Go, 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 go.
Hello everyone, welcome to J chemistry. तो आज हम Analytical Chemistry पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। अगर मैं बात करूं गेट और जैम की, तो गेट में इतना ज़्यादा पूछा नहीं जाता, तो स्पेशली ये जो लेक्चर होगा वो जैम के रिवीजन के लिए ही होगा, ठीक है। जैम में आपके एक से दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मेनली जिन जिन टॉपिक से पूछे जाते हैं हम वही यहाँ पर कवर करेंगे, ठीक है। Analytical Chemistry बहुत बड़ी ब्रांच है, ठीक है, तो हम एक साथ सारे टॉपिक्स तो कवर नहीं कर सकते, तो जितना यहाँ पर हो सकता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है हम उतना कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला पार्ट जिससे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं जैम में वो है आपका क्वालिटेटिव एनालिसिस, ठीक है। या तो उसमें कैटायन का एनालिसिस होता है और कुछ एनायंस का एनालिसिस होता है, ठीक है। तो दोनों यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे और देखेंगे शॉर्ट में आप कैसे उसको थोड़ा बहुत लर्न कर सकते हो, मतलब जितना पोर्शन आपका ज़रूरी है हम उतना यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम यहाँ पर क्वालिटेटिव एनालिसिस से। तो आपको पता है जो कैटायंस होते हैं हमारे, उनको हम कुछ ग्रुप्स में डिवाइड करते हैं, ठीक है। तो हम बारी-बारी से उन ग्रुप्स को स्टडी करते हुए चलेंगे। तो अगर मैं ग्रुप वन की बात करूं, ठीक है, ग्रुप वन में आपके कौन-कौन से कैटायंस आते हैं, आपका ए जी प्लस आता है, एच जी प्लस आता है और पी बी टू प्लस आता है। अब ग्रुप वन में ही क्यों रखा गया इनको, तो ऐसे सॉल्ट जिनका क्या होता है, जिनके क्लोराइड्स जो होते हैं वो इनसॉल्युबल होते हैं इन डाइल्यूट एसिड या वाटर में बोल दूं तो उनको हम बो-, उनको हम ग्रुप वन में रखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इनके क्लोराइड जो है वो इनसॉल्युबल हैं, तो अगर मैं इनमें एच सी एल, इन सॉल्ट्स में एच सी एल डालूंगा तो क्या हो जाएंगे, वो प्रेसिपिटेट हो जाएंगे। तो बस यही काम करना है। तो यहाँ पर मैं ये बोल सकता हूँ जो ग्रुप रिएजेंट है मेरा वो यहाँ पर एच सी एल होगा, ठीक है। तो अगर मेरे मान लो कोई सॉल्ट है उसमें सारे कैटायन है, उसमें मेरे सारे मतलब ग्रुप वन के, ग्रुप टू के, ग्रुप थ्री के, ग्रुप फोर के और ग्रुप फाइव, मतलब सारे ग्रुप के कैटायंस हैं, ठीक है। उसमें मैंने पहले एच सी एल डाला तो जो मेरे क्लोराइड इंसॉल्युबल बनाएंगे वही प्रेसिपिटेट होंगे, बाकी जो होंगे वो नहीं प्रेसिपिटेट होंगे, तो बाकी अदर कैटायन, अदर ग्रुप के कैटायंस होंगे तो उनको मैं अलग रखूँगा, ठीक है। तो मैंने एक सॉल्ट लिया, उसमें मैंने एच सी एल डाला, ठीक है। एक तो मेरा पी पी टी बना, और क्या किया मैंने उस पीपीटी को फिल्टर कर लिया, जो मेरा फिल्ट्रेट बनेगा, ठीक है, इस फिल्ट्रेट को हम क्या करेंगे, आगे यूज़ करेंगे, ठीक है। ये यहाँ पे हम मान लेते हैं, यहाँ पर इस फिल्ट्रेट को हम फॉर फर्दर एनालिसिस रखेंगे, फॉर फर्दर एनालिसिस, ठीक है। ये मतलब मैं इस तरह से आपको बता रहा हूँ जैसे आप मान लो लैब में कर रहे हो, आपको नहीं पता कि कौन से ग्रुप के एलिमेंट मतलब मेटल कैटायन प्रेजेंट है, ठीक है। तो आपने क्या किया, आपको एक सॉल्ट दिया गया, आपने उसमें एच सी एल डाला, एक पीपीटी बना, फिल्टर किया, ठीक है। अब फिल्ट्रेट में और अलग ग्रुप के कैटायन भी तो हो सकते हैं, ठीक है, तो उनको आपने फर्दर एनालिसिस के लिए रख लिया। अब मैं बात करूँ यहाँ पर, तो पीपीटी बना, उसको हम ट्रीट करवाएंगे हॉट वाटर से। तो जैसे ही हॉट वाटर से ट्रीट करवाएंगे तो क्या होगा, कुछ पार्ट उसका डिजॉल्व हो जाएगा और कुछ पार्ट उसका ऐसे ही रह जाएगा रेजिड्यू। तो हम क्या करेंगे, एक सोल्यूशन अलग कर लेंगे और रेजिड्यू को अलग कर लेंगे। तो जो सोल्यूशन हम अलग करेंगे उसमें हमारा ये होगा आपका पी बी टू प्लस, मतलब जो पी बी टू प्लस का क्लोराइड होगा वो हॉट वाटर में ऑलमोस्ट डिजॉल्व हो जाएगा, मतलब सोल्यूशन बना देगा, ठीक है। तो पी बी टू प्लस का आप पता चल गया कि आपको जो सोल्यूशन में है वो पी बी टू प्लस है। अब इसका एक कंफर्मेटिव टेस्ट कर लेंगे। अगर इसे कंफर्मेटिव टेस्ट की बात करें तो हम इसको जनरली किससे, क्रोमेट से रिएक्ट करवाते हैं, ठीक है, किससे, क्रोमेट से, C R O four, K two C R O four, chromate से रिएक्ट करवाएंगे तो ये क्या करेगा, रिएक्ट करके आपको P B C R O four दे देगा, ठीक है, जो कि एक येलो कलर का प्रेसिपिटेट होता है, ठीक है, येलो कलर का कंपाउंड दे देगा, तो मतलब आपका पी बी टू प्लस उसमें है, आप कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। अब अगर ऐसी मैं बात करूँ किसकी, रेजिड्यू की, तो रेजिड्यू में आपका ए जी प्लस हो सकता है और एच जी प्लस हो सकता है। रेजिड्यू क्या होता है, बेसिकली जैसे सोल्यूशन को हमने फिल्टर किया, हटाया, तो वहाँ पे कुछ अमाउंट तो कुछ बचेगा ना, कुछ रेजिड्यू बचेगा, ठीक है, तो वो रेजिड्यू ये होता है। तो एच जी प्लस हो सकता है और ए एच जी प्लस हो सकता है, ए जी प्लस हो सकता है, ठीक है। तो इसमें जैसे ही आप अमोनिया डालोगे, आपको पता है सिल्वर जो होता है अमोनिया के साथ एक कॉम्प्लेक्स बनाता है ना, सिल्वर मिरर जो हम देखते हैं, अमोनिकल सॉल्ट ऑफ सिल्वर नहीं है, silver, ammoniacal salt, salt of silver, ठीक है, जो हम यूज़ करते हैं किसमें, टॉलेंस रिएजेंट में यूज़ करते, करते हैं उसको हम। तो ये क्या बनाएगा, एक सिल्वर सॉल्ट बना लेगा, सिल्वर मिरर का बना लेगा, तो ये अलग हो जाएगा, सॉल्यूशन में बना लेगा ये। और लेकिन जो रेजिड्यू बच जाएगा हमारा, फिर से हम सोल्यूशन को अलग करेंगे और एक हमारा रेजिड्यू बच जाएगा, उसमें हमारा एच जी प्लस होगा, और फर्दर हम इनके कुछ कन्फर्मेटरी टेस्ट होते हैं वो कर लेंगे, ठीक है। तो सबके कन्फर्मेटरी टेस्ट यहाँ पे नहीं बताऊंगा मैं, कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बताऊंगा जो एग्जाम में के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है, सबके हम यहाँ पे डिस्कस नहीं कर पाएंगे। तो ये बात हो गई हमारे किसकी, ग्रुप वन की। अब मैं अगर बात करूँ ग्रुप टू की, ठीक है, तो ग्रुप टू थोड़ा सा बड़ा है, जैसे उसमें आपके तीन चार आयन थे, इसमें आपके कुछ और ज़्यादा है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने सेवन लिख रखे हैं, और भी होते हैं लेकिन ये जो होते हैं मेनली होते हैं, मतलब जनरली हमें यही देखने को मिलते हैं, इसलिए हम इन्हीं को ज़्यादातर पढ़ते हैं। कुछ रेयर कैटायंस भी आपके होते हैं। तो ये ग्रुप टू है। अब ग्रुप टू की बात करूं तो इसको ग्रुप टू में क्यों रखा गया, तो इनके क्लोराइड जो होते हैं वो तो सॉल्युबल होते हैं, लेकिन इनके जो सल्फाइड्स होते हैं वो मिनरल एसिड या डाइल्यूट एसिड में सॉल्युबल नहीं होते, ठीक है। डाइल्यूट एसिड में अगर मान लो मैं इसमें एच टू एस डाल दूँ तो एच टू एस मेरा जो होता है यहाँ पर एक तरह से ग्रुप रिएजेंट यहाँ पर हो जाता है। तो अगर मैंने एच टू एस यहाँ पर डाला तो मेरे एक सल्फाइड के प्रेसिपिटेट मिल जाएंगे, सल्फाइड्स मिल जाएंगे मेरे को, ठीक है, पीपीटी मिल जाएगा। वो पीपीटी जो होंगे वो डाइल्यूट एसिड में डिजॉल्व नहीं होंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको फर्दर करेंगे। तो हमने क्या किया, यहाँ पर एच टू एस डाला, अगेन जो हमारा फिल्ट्रेट बचा था फर्स्ट ग्रुप से, उसमें हमने क्या किया, एच टू एस डाला, हमें एक पीपीटी मिला, और फर्दर हमने क्या किया, इस पीपीटी को फिर से फिल्टर कर लिया, और जो फिल्ट्रेट बच गया यहाँ पर इसको हमने आगे एनालिसिस के लिए रख लिया अगेन, ठीक है, ये हम करते जाएंगे। अब मैंने क्या किया, यहाँ पे जो पीपीटी है उसको मैंने अमोनियम पॉलीसल्फाइड से, ये आपको याद रखना है, ठीक है, क्या है, किससे रिएक्ट करवाया मैंने, अमोनियम पॉलीसल्फाइड से इसको रिएक्ट करें इस पीपीटी को। तो अगेन क्या होगा, कुछ सॉल्यूशन बन जाएगा और कुछ रेजिड्यू बच जाएगा मेरे पास, ठीक है। सॉल्यूशन में मेरे पास ये आप देख सकते हैं आर्सेनिक, एस बी और एस एन, ठीक है, आर्सेनिक, एंटीमनी और टिन के जो कैटायन है प्लस फाइव, प्लस फाइव और प्लस फोर में, ये आपके क्या होंगे, सॉल्यूशन में प्रेजेंट होंगे, इनके अलग कन्फर्मेटरी टेस्ट हो जाएंगे, और जो रेजिड्यू बचेगा, ठीक है, जो आपका रेजिड्यू बचेगा उसमें आपके ये वाले कैटाइंस होंगे, ठीक है, ये वाले कैटाइंस होंगे। अब क्या करूँगा मैं, अब मैंने बताया इनके जो सल्फाइड, इनके जो सल्फाइड जो प्रेसिपिटेट बनेंगे वो मिनरल एसिड में क्या हो जाएँगे, डिसॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पर एच एन ओ थ्री डाला, ठीक है। अब हमें फिर से एक सोल्यूशन मिलेगा और कुछ रेजिड्यू का पार्ट मिल जाएगा। जो रेजिड्यू बचेगा उसमें हमारा एच जी टू प्लस होगा, इसका अलग कंफर्मेटिव टेस्ट हो जाएगा। और जो सोल्यूशन पार्ट होगा उसमें आपके बी आई थ्री प्लस हो सकता है, कॉपर टू प्लस होता है और कैडमियम टू प्लस हो सकता है, ठीक है। अब इनको कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो इनमें हम क्या डालेंगे, अमोनियम हाइड्रोक्साइड एक्सेस में डालेंगे, ठीक है। अमोनियम हाइड्रोक्साइड जैसे ही एक्सेस में डालेंगे तो आपका जो कॉपर और कैडमियम है एक सोल्यूशन बना लेगा, ठीक है, जो कि ब्लू कलर का होगा। ब्लू कलर किस वजह से आता है, वो कॉपर टू प्लस की वजह से। तो हमें वहाँ से ये पता चल जाएगा कि हाँ कॉपर टू प्लस प्रेजेंट हो सकता है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, जो पीपीटी बचेगा उसमें मेरा बी आई थ्री प्लस हो जाएगा, बी आई थ्री प्लस हो जाएगा। तो आपसे क्वेश्चन यहाँ पे ऐसे ही पूछ सकते हैं कि आज जैसे ये जो कैटाइन मैंने बताया, इस ग्रुप के जो कैटाइन है ना, तो वहाँ पर क्या दे देगा आपको, जैसे एच टू एस डलवा दिया तो आपसे पूछ लेगा कि यहाँ पर कौन सा कैटाइन जो है वो प्रेसिपिटेट दे देगा एच टू एस के साथ, ठीक है। तो आपको ये कैटाइन याद रखने हैं कि इस ग्रुप में ये कैटाइन आते हैं, तभी आप बता पाएँगे, ठीक है। अब अगर मैं बात करूँ इसकी कि जो ये मेरा फिल्ट्रेट या सोल्यूशन मिला है मुझे ब्लू कलर का, इसमें आपका कॉपर टू प्लस भी है, कैडमियम टू प्लस भी है। अब हम इसको कैसे डिफरेंशिएट करेंगे, तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, टेस्ट करते हैं किसके लिए, कॉपर टू प्लस के लिए। तो कॉपर टू प्लस का अगर प्रेजेंट है वहाँ पर, तो हम क्या करेंगे, वहाँ पर के टू या N A two F E C N six, ये जो आपका फेरस सी एन सिक्स, ठीक है, ये वाला कॉम्प्लेक्स जो है, ये वाला सॉल्ट इसमें डालेंगे, ठीक है, in presence of C S three C O H, ठीक है, एसिटिक एसिड के प्रेजेंट में, प्रेजेंस में ये हम डालेंगे, ठीक है, क्या है, एफ ई टू प्लस का सॉल्ट है ये। तो ये जैसे हम कॉपर टू प्लस के सॉल्ट में डालेंगे तो हमें एक क्या करता है, एक रेड कलर का कंपाउंड मिल जाता है जो कि कंफर्म करता है कि कॉपर प्रेजेंट है। उसका फॉर्मूला आपको बताऊं तो सी यू और यहाँ पर आपके F E C N six, ठीक है, इस तरह से आपका यहाँ पर सी यू टू होता है। तो ये आपका क्या होता है, एक रेड कलर का कंपाउंड मिलता है जो आपका क्या दिखाता है कि हाँ आपका जो कॉपर है वो यहाँ पर प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये आपका एक रेड कलर का कंपाउंड बनाता है जिससे आपको कंफर्म हो जाता है कि हाँ कॉपर टू प्लस यहाँ पर प्रेजेंट था, ठीक है। कैडमियम का एक अलग कंफर्म टेस्ट हो जाता है। अब हम बात करें अगर नेक्स्ट ग्रुप के, जो हमारा क्या है, ग्रुप थ्री है, ठीक है। ग्रुप थ्री में और ज़्यादा कैटाइंस आते हैं आपके, और इसमें क्या होता है आपका, अगर मैं बात करूँ इनको ग्रुप थ्री में क्यों रखा गया है, तो इनके जो सल्फाइड्स होते हैं वो डाइल्यूट एसिड में तो सॉल्युबल होते हैं, लेकिन वो एल्केलीज और वाटर में इनसॉल्युबल होते हैं, तो हम वहाँ से ही इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। लेकिन अब हम यहाँ पर H two S group reagent use नहीं करते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखना है। एच टू एस थोड़ा सा एसिडिक हो जाता है, इस वजह से हम एच टू एस यूज़ ना करके हम क्या करते हैं, यहाँ पर कोई सल्फाइड सोर्स ही यूज़ करेंगे, लेकिन इन प्रेजेंस ऑफ एल्केली, मतलब थोड़ा सा बेसिक कंडीशन में। तो हमारा जो फिल्ट्रेट बचा था ग्रुप टू से, उसमें हमने क्या किया, अमोनियम हाइड्रोक्साइड डाल दिया और अमोनियम डाइसल्फाइड डाल दिया, ठीक है। वहाँ पर हमने क्या किया था, अमोनियम पॉलीसल्फाइड बाद में डाला था, यहाँ पर हमने अमोनियम डाइसल्फाइड यूज़ किया, ये भी ध्यान रखना है आपको, ठीक है। तो ये ग्रुप रिएजेंट हो जाता है मेरा इसके लिए, ग्रुप थ्री के लिए, ammonium hydroxide and ammonium disulphide. तो अगेन आपका एक पीपीटी बनेगा और कुछ वहाँ पर फिल्ट्रेट होगा, उसको हम अलग कर देंगे, ठीक है। हमने क्या किया, जो पीपीटी है इसमें हम डाल दिया, हमने एच सी एल डाल दिया, ठीक है। एच सी एल जैसे डालेंगे कुछ सोल्यूशन, कुछ डिजोल्व हो जाएगा पार्ट और कुछ वहाँ पर रेसिड्यू बच जाएगा। जो रेसिड्यू बचेगा वहाँ पर हमारा क्या आता है, कोबाल्ट टू प्लस और निकेल टू प्लस। और इनको हम क्या करते हैं, जब इनको एनालिसिस करते हैं तो हम इनको जो फाइंड करते हैं वो किससे फाइंड करते हैं, आपका बोरेक्स बेड टेस्ट से, ठीक है, बोरेक्स बेड टेस्ट, ठीक है। बोरेक्स बेड टेस्ट में क्या होता है, आपका बेसिकली कंपाउंड को हीट किया जाता है बोरेक्स की प्रेजेंस में, और वहाँ पर आपको कुछ डिफरेंट डिफरेंट कलर के बेड मिलते हैं वहाँ पर, ठीक है। तो जैसे अगर मैं कोबाल्ट टू प्लस की बात करूँ तो ये आपको डीप ब्लू कलर देता है, ऑक्सीडाइजिंग हो या फिर रिड्यूस फ्लेम हो, डीप ब्लू कलर देता है। वहाँ पर कुछ फ्लेम्स होती हैं, ऑक्सीडाइज फ्लेम होती है और एक रिड्यूस फ्लेम होती है, तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट कलर हमें देखने को मिलते हैं। अगर मैं निकल की बात करूँ तो आपको यहाँ पर येलो ब्राउन कलर मिलेगा, किसमें, येलो से ब्राउन कलर आपको मिलेगा ऑक्सीडाइजिंग फ्लेम में, और ग्रे कलर मिलेगा आपको रिड्यूस फ्लेम में, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। ये तो बात थी बोरे इनकी। उसका जो सोल्यूशन बचा, सोल्यूशन में आपके ये सारे केटाइन प्रेजेंट हो सकते हैं, ठीक है, F E two plus, uranyl ion, aluminium three plus, chromium three plus, M N two plus और जिंक टू प्लस, ठीक है। और यहाँ पर एफ ई थ्री प्लस भी रहता है आपका। फिर अब अगर इसकी बात करूँ मैं, यहाँ पर मैंने अगर डाला क्या, N A O H in excess, ठीक है, एन ए ओ एच जैसे ही एक्सेस में डालोगे तो आपका कुछ हाइड्रोक्साइड प्रेसिपिटेट हो जाएँगे यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पर पीपीटी बनेगा एक, और एक आपका फिर से फर्दर आप वहाँ पर फिल्ट्रेट कर लेंगे, फिल्टर कर लेंगे उस पीपीटी को। तो जो फिल्ट्रेट होगा उसमें आपका जिंक टू प्लस और एल्यूमिनियम थ्री प्लस होगा, ठीक है, इसके अलग टेस्ट हो जाएँगे। अब जो पीपीटी बचेगा, ठीक है, पीपीटी में आपके ये सारे केटाइन हो सकते हैं, इनको क्या करोगे आप, डिजोल्व करोगे एच सी एल में, एच सी एल में डिजोल्व करोगे, डिजोल्व हो जाएँगे। उसके बाद ऐड करोगे आप यहाँ पर ammonium chloride and ammonium sorry sodium hydroxide, ammonium chloride and sodium hydroxide, again basic कर दोगे उसको। फर्दर क्या होगा, एक पीपीटी बनेगा और एक फिल्ट्रेट, जो फिल्ट्रेट बचेगा वो होगा आपका एम एन टू प्लस, ठीक है। क्या किया मैंने यहाँ पर, यहाँ पर जो पीपीटी बना था उसको पहले डिसॉल्व किया एचसीएल में, उसके बाद उसमें डाला, डिसॉल्व हो गया होगा, ठीक है, सोल्यूशन टाइप बन जाएगा। उसमें हम क्या करेंगे, अमोनियम क्लोराइड ऐड करेंगे और सोडियम हाइड्रोक्साइड ऐड करेंगे। उसके बाद क्या होगा, उसको फर्दर एक पीपीटी बनेगा, उसको हम फिल्टर करेंगे तो फिल्ट्रेट में आपका एम एन टू प्लस हो सकता है, और जो पीपीटी बनेगा उसमें आपका F E three plus, chromium three plus और यूरेनिल आयन हो सकता है, ठीक है, यूरेनियम प्लस सिक्स।
अब अगर मैं बात करूँ, फिर फिर से क्या करेंगे, फिर से हम इसको डिसॉल्व करेंगे एचसीएल में, फिर से कुछ पार्ट डिसॉल्व हो जाएगा, ठीक है। और हमने उसमें, हम उसमें ऐड करेंगे सोडियम कार्बोनेट इन एक्सेस, ठीक है। फिर से क्या होगा, एक फिल्टर वाला पार्ट बचेगा जिसमें आपका ये आ जाएगा, ठीक है, यू ओ टू प्लस टू मतलब यूरिनल आयन आ जाएगा, और जो पीपीटी बचेगा उसमें आपके एफ ई थ्री प्लस और क्रोमियम थ्री प्लस आएंगे। और अगर इसका आप टेस्ट करना चाहते हैं तो वो अगेन वही, इसको आप आ, ए, फेरस साइनाइड से, अपने साइनो फेरस कॉम्प्लेक्स जो होता है, अभी हमने एफ ई देखा था ना, F E C N six whole, F E C N whole six और उस पर फोर माइनस, ठीक है, या फिर K two F E C N six से हम इसको रिएक्ट करवा देंगे, तो अगेन आपका वो पर्शियन ब्लू वगैरह कलर जो बनता है ना, उस तरह से आप इसको कंफर्म कर सकते हैं, ठीक है। और क्रोमियम का आपका एक अलग टेस्ट हो जाएगा। तो ये तो बात थी किसकी, ग्रुप थ्री की थी। अब अगर मैं ग्रुप फोर्थ की बात करूं तो ग्रुप फोर में आपके क्या आते हैं, barium two plus, strontium two plus और कैल्शियम टू, मतलब alkali metal, alkaline earth metal, लेकिन मैग्नीशियम और बेरिलियम को छोड़कर, ठीक है। तो उसमें आपके ये आ जाते हैं, मैग्नीशियम आपका जो आता है वो ग्रुप फिफ्थ में आता है, जो आपका एल्केली मेटल के साथ आता है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, जो फिल्ट्रेट बचा होगा, इसमें आप ग्रुप रिएजेंट की बात करूं अगर मैं, तो आपका जो ग्रुप रिएजेंट है वो ये यहाँ पर, ठीक है, क्या है आपका ammonium carbonate in presence of ammonium hydroxide. तो जनरली इस ग्रुप में क्या होता है, इनके सल्फाइड भी सॉल्युबल होते हैं, चाहे वो एल्कली कंडीशन हो चाहे वो नॉर्मल कंडीशन हो, ठीक है। और इनके क्या होते हैं, क्लोराइड भी सॉल्युबल होते हैं, लेकिन इनके जो कार्बोनेट होते हैं वो इनसॉल्युबल होते हैं in presence of ammonium hydroxide. ये ध्यान रखना, ये ज़रूरी है यहाँ पर, ठीक है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड ज़रूरी है। तो जब मैं अमोनियम कार्बोनेट इसमें अमोनियम हाइड्रोक्साइड के प्रेजेंस में डालता हूँ तो एक पीपीटी बनेगा, ठीक है, पीपीटी बनेगा, उसमें हम डाल देंगे एच एन ओ थ्री, ठीक है, एच एन ओ थ्री डालेंगे और उसको हम एवापोरेट कर देंगे, पूरा पूरा एवापोरेट कर देंगे तो हल्का सूख जाएगा, कुछ ना कुछ उसमें रेसिड्यू बचे रहा है, बचा होगा, ठीक है। अब जो वो रेजिड्यू बचा होगा ना, उसमें हम एच टू ओ और कैल्शियम सल्फेट ऐड करेंगे, ठीक है, एच टू ओ और कैल्शियम सल्फेट ऐड करेंगे। अब यहाँ से देखना, जब हमने ये ऐड किया है तो क्या होगा, या तो कोई पीपीटी बने ही ना, अगर कोई पीपीटी नहीं बना तो वहां पर आपका कैल्शियम टू प्लस रहा होगा, ठीक है, कैल्शियम टू प्लस रहा होगा। और अगर इसको कंफर्म करना है तो आप इसमें क्या करेंगे, फ्लेम टेस्ट कर लेंगे, फ्लेम टेस्ट। और आपको पता है कि फ्लेम टेस्ट में आपका जो कैल्शियम टू प्लस होता है वो ब्रिक रेड कलर देता है, ठीक है, ब्रिक रेड कलरेशन, ठीक है, ब्रिक रेड कलर दे देता है। और अगर आपका स्लो पीपीटी बन रहा है, मतलब धीरे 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 आराम आराम से पीपीटी बन रहा है, तो वहां पर आपका स्ट्रोंशियम टू प्लस प्रेजेंट है। और आपने जैसे ही ये कैल्शियम सल्फेट डाला और फास्ट पीपीटी बन गया, अगर आपका स्लो पीपीटी नहीं हुआ, फास्ट पीपीटी बन गया, तो आपका वहां पर बेरियम टू प्लस प्रेजेंट रहेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना था आपको।
तो ये तो बात थी ग्रुप फोर्थ की। अब अगर मैं ग्रुप फिफ्थ की बात करूँ तो ग्रुप फिफ्थ में आपके मैग्नीशियम टू प्लस, अमोनियम को भी हम इसी में रख लेते हैं, कभी कभार उसको जीरो ग्रुप बोल देते हैं, लेकिन अमोनिया भी क्या करता है, कुछ प्रॉपर्टीज अल्कली मेटल की तरह, कुछ सॉल्ट की प्रॉपर्टी सेम रहती है, तो हम इसको इसी में स्टडी कर लेते हैं, ठीक है। मैग्नीशियम टू प्लस, अमोनियम प्लस और एल्केली मेटल। एल्केली मेटल आपके पोटेशियम प्लस हो गया, ठीक है, सोडियम प्लस हो गया, लिथियम प्लस हो गया, ये सारे आपके इसमें ही आते हैं। तो इसमें अगर मैं इनकी बात करूँ तो अगर मैं बात करूँ एन एच फोर प्लस, तो ये क्या होता है, जितने भी हमने अभी तक ग्रुप रिएजेंट की बात की है उनमें से किसी के साथ ये प्रेसिपिटेट नहीं फॉर्म करते, ठीक है, इसलिए हमने यहाँ पर कुछ लिखा नहीं है, ठीक है, उनमें से किसी रिएजेंट के साथ ये प्रेसिपिटेट फॉर्म नहीं करेंगे। अब मान लो ये प्रेजेंट हैं तो क्या करेंगे हम, अगर अमोनिया है तो सिंपल अगर आप क्या करो, इसका प्रीलिमिनरी टेस्ट कर लेंगे कि हमने इसमें एन ए ओ एच डाला और हीट कर दिया, ठीक है, हॉट एन ए ओ एच डाल दिया, हीटिंग करोगे तो आपको पता है अमोनिया यहाँ से रिलीज होगी। तो अगर आपको अमोनिया की स्मेल आ जाए तो आप बोलोगे कि हाँ अमोनियम आयन प्रेजेंट हो सकता है। उसके बाद अगर इसके कंफर्मेटरी टेस्ट की बात करूँ तो हम यहाँ पर यूज़ करते हैं नेस्लर रिएजेंट, ठीक है, इसके कंफर्मेटरी टेस्ट के लिए हम नेस्लर्स रिएजेंट यूज़ करते हैं। अब क्या होता है नेस्लर्स रिएजेंट, तो नेस्लर रिएजेंट जो आपका होता है वो क्या होता है आपका K two H G I four, ठीक है, मर्क्यूरिक आयोडाइड। ये जो होता है आपका क्या होता है आपका नेस्लर्स रिएजेंट होता है। इसको जब आप इससे ट्रीट करवाएंगे तो आपको एक येलो ब्राउन कलर का पीपीटी मिल जाएगा, जिससे आपको कंफर्म हो जाएगा कि हाँ वहाँ पर अमोनिया प्रेजेंट रहा होगा। अब अगर मैं बात करूँ किसकी, मैं एम जी टू प्लस की, तो अगर एम जी टू प्लस की बात करें तो एम जी टू प्लस में क्या करोगे आप, इसको कंफर्मेटिव टेस्ट बता रहा हूँ मैं सीधा सीधा, इसमें आप डालोगे ammonium hydroxide N H four O H in presence of N A two H P O four, ठीक है। जब आप ये इसमें ऐड करोगे तो आपको एक वाइट पीपीटी मिलेगा, किसका, M G N H four P O four, ठीक है। कैसा होगा ये, वाइट होगा, वाइट पीपीटी मिलेगा, ठीक है। तो ये कंफर्म कर देगा कि हाँ वहां पर मैग्नीशियम टू प्लस प्रेजेंट था। रिएजेंट क्या है आपका, ammonium hydroxide and N A two H P O four, ठीक है। अब अगर मैं ऐसी बात करूं किसकी, एल्केली मेटल में, तो अगर मैं बात करूं पोटेशियम है अगर आपका, अगर आपका के प्लस प्रेजेंट है तो उसमें आप डाल देंगे एच सी एल ओ फोर, ठीक है। के प्लस में जैसे ही एच सी एल ओ फोर डालेंगे आप और इसको इन प्रेजेंस ऑफ एल्कोहल, कोई एल्कोहल होगा तो आपको के सी एल ओ फोर मिलेगा। और फर्दर इसका टेस्ट होता है के सी एल ओ फोर जैसे ही आपको मिले उसमें उसको आप रिएक्ट करवाएंगे किससे, प्लस यहाँ पे कर रहा हूँ मैं N A two C O N O two whole six, ठीक है। इस कॉम्प्लेक्स से रिएक्ट करवाएंगे तो आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, K two N A C O N O two whole six, ठीक है। ये कंपाउंड आपको मिल जाएगा जिसका कलर जो होगा वो येलो होगा, येलो। तो यहाँ से आपको क्या हो जाएगा, कंफर्म हो जाएगा कि हाँ वहाँ पर पोटेशियम रहा होगा, ठीक है। ये एक टेस्ट नहीं होते, एक कैटायन के लिए ना बहुत सारे टेस्ट होते हैं, ठीक है, बहुत सारी रिएक्शंस होती हैं, वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट कलर के पीपीटीज बन रहे होते हैं, तो हम उनसे क्या कर सकते हैं, वहाँ पर उनको पहचान सकते हैं कि हाँ ये कैटायन वहाँ पर प्रेजेंट होगा। तो यहाँ पर बहुत सारी रिएक्शंस होती हैं, ठीक है, वो डिस्कस करना यहाँ पॉसिबल नहीं है, तो कुछ कुछ आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। और एग्जामिनर आपसे इतना डीप में पूछता भी नहीं है, वो ऊपर ऊपर से ही पूछता है कि हाँ इसको नॉलेज है कि नहीं है। तो अगर आप इसको लैब में कर रहे हैं ना तो आपको थोड़ा याद रहता है, ठीक है। ऐसे याद रखना तो बड़ा मुश्किल काम होता है, लेकिन अगर आपने लैब में उस चीज़ को किया हुआ होगा ना तो आपको थोड़ा याद रहेगा और आप उसको अच्छे से रिकॉल कर सकते हो एग्जाम में। इस, तो इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं कि ताकि आप उसको लैब में अच्छी तरह से रिकॉल कर पाओ, ठीक है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन कर लेते हैं। तो अगर मैं क्वेश्चंस की बात करूँ उसके बाद हम आयन डिस्कस करेंगे। तो ये cationic question, the metal ion M two plus in the following reaction is, तो यहाँ पर एम टू प्लस का मुझे बताना है इस रिएक्शन में क्या होगा मेटल कैटायन, ठीक है। तो आप आराम से पहचान लोगे, जैम देखो, JAM 2017 में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये। तो हमें यहाँ पर मेटल कैटायन पहचानना है और टू प्लस में है वो, ठीक है। हमने वहाँ पर सल्फाइड का सोर्स डाला, ठीक है, मान लेते सल्फाइड है, उसने बोला ब्लैक पीपीटी, अब पीपीटी दे रहा है, आपको पता है सल्फाइड कौन से प्रेसिपिटेट, कौन से ग्रुप के प्रेसिपिटेट देते हैं सल्फाइड के साथ, आपके ग्रुप टू के एलिमेंट देते हैं, ठीक है। अब एम एन टू प्लस है आपका, वैसे भी ग्रुप किस में आता है, ग्रुप थ्री में आता है, है ना, अभी हमने देखा था एम एन टू प्लस आपका ग्रुप थ्री में आता है। और अगर मैं इसकी सल्फाइड की प्रेसिपिटेट की बात करूँ भी, अगर ये मान लो डायरेक्टली सल्फ अगर एम एन एस बना भी रहा है ना, तो उसका प्रेसिपिटेट जो होता है वो ब्राउन कलर का होता है, ठीक है। तो ये आपका आंसर नहीं होगा। उसके बाद अगर मैं एफ ई टू प्लस की बात करूँ तो हाँ ये, ये भी ग्रुप थ्री का है, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता। लेकिन अगर मान लो अगर इसने भी ये डायरेक्टली क्या होता है, जो आपका, अ, आयरन होता है ना, वो सल्फर से रिएक्ट करके एफ ई एस बना लेता है, ठीक है, और वो ब्लैक कलर का पीपीटी बनाता भी है, लेकिन वो डायरेक्टली इस ऐसी रिएक्शन नहीं होती उसकी कैटायन की मैं किसी सॉल्ट से ये बना लूँ, ठीक है। तो डायरेक्टली जो होता है सल्फर की रिएक्शन एफ ई से करवा के तब ब्लैक पीपीटी बनता है। लेकिन अगर मैं फर्दर रिएक्शन की बात करूँ, अगर hot concern H N O three से उसको रिएक्ट करवाते हैं तो वहाँ पर जो इसका नाइट्रेट बनता है वो ग्रीन कलर का होता है, ना कि वहाँ पर देखो वाइट पीपीटी दे रखा है ना, तो ये भी इसलिए आंसर नहीं है। कैडमियम की बात करूँ तो कैडमियम आपका ग्रुप टू का है, ठीक है, बना सकता है पीपीटी, लेकिन ब्लैक नहीं बनाता, येलो पीपीटी बनाता है। कैसा बनाता है, येलो, तो ये भी आंसर नहीं होगा। आंसर आपका यहाँ से कॉपर टू प्लस है। जो कॉपर टू प्लस है वो आपका ब्लैक पीपीटी, मतलब जो सी यू एस बनता है आपका, क्या बनेगा, सी यू एस ही बनेगा ना, तो ये आपका ब्लैक होता है और इसको जब हॉट कंसंट्रेटेड एच एन ओ थ्री करेंगे तो आपको एक वाइट पीपीटी मिल जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर जो है वो कॉपर टू प्लस है। तो थोड़ा आपको कलर का भी ध्यान रखना पड़ेगा कि किस सल्फाइड का कैसा कलर होता है। जनरली आपके ज़्यादातर जो होते हैं वो आपके ब्लैक कलर के पीपीटी बना रहे होते हैं, सल्फाइड जो बनाते हैं, ठीक है, वो देखना है हमें। तो ये क्वेश्चन था। अब अगर मैं बात करूँ किसकी, एनायंस की, ठीक है, तो एनायंस हम यहाँ कुछ पर्टिकुलर एनायंस ही डिस्कस करेंगे।
ठीक है, एनायंस समटाइम इनको एनायनिक रेडिकल भी बोल देते हैं। तो इनमें भी बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं, उस कैटायन से भी ज़्यादा सात आठ ग्रुप, सात ग्रुप होते हैं। और इनके जो ग्रुप्स की क्लासिफिकेशन है ना वो ऐसे की जाती है, जो इनके सिल्वर और इनके जो बेरियम क्लोराइड्स होते हैं उनकी सॉल्युबिलिटी, ठीक है, क्लोराइड बोल रहे हैं उनके सॉल्ट्स होते हैं, ठीक है, सिल्वर सॉल्ट या फिर उनके बेरियम सॉल्ट जो होते हैं उनकी solubility in water, dilute acid है ना, बेसिक मीडियम, एल्कलिन सोल्यूशन, या फिर उनके कलर्स कैसे हैं, वाइट हैं नहीं हैं, उस बेसिस पे इनकी क्लासिफिकेशन की जाती है। और छः या सात ग्रुप होते हैं, ठीक है। हम यहाँ पर कुछ पर्टिकुलर क्योंकि एनायन ज़्यादा पूछा हुआ नहीं है एग्जाम्स में, तो हम यहाँ कुछ पर्टिकुलर एनायंस और उनके रिएक्शंस की बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो सी एल माइनस की बात करते हैं, ठीक है, क्लोराइड आयन की। ये आपका ग्रुप वन में आता है, वैसे अगर बताऊँ मैं ग्रुप फर्स्ट में आता है ये, ठीक है, क्लोराइड आयन जो है आपका ग्रुप वन में आता है। तो होता क्या है, अगर मैं इसकी बात करूँ, इसके कन्फर्मेटरी टेस्ट की बात करें, अगर हम सीधे सी एल माइनस की कन्फर्मेटरी टेस्ट की बात करें तो आपका, आपको पता होगा बहुत ही फेमस टेस्ट है कौन सा, क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट, ठीक है। क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट में क्या होता है, अगर आपका कोई सी एल माइनस का सोर्स है, अगर उसमें आप क्या डाल दो, आप उसमें K two C R two O seven मतलब डाइक्रोमेट डाल दो और उसको हीट करो किससे, H two S O four के साथ, तो वहाँ पर आपकी किस ऑरेंज रेड वेपर्स मिलती हैं, ठीक है, क्रोमाइल क्लोराइड की। तो कैसी रिएक्शन होती है, मान लो आपके पास के सी एल है, ठीक है, उसको आपने हीट किया K two C R two O seven plus H two S O four के साथ, ठीक है, ये ओवरऑल रिएक्शन होगी आपकी। तो आपको क्या मिलेगा यहाँ पर, एक रेड ऑरेंज वेपर्स मिलेंगे किसकी, C R O two C L two, ठीक है, कैसी रेड वेपर्स बोल सकते हैं, ठीक है, C R O two C L two मिल जाएगा और साथ साथ आपको के टू एस ओ फोर मिल जाएगा और प्लस वाटर भी मिल जाएगा, ठीक है। इस तरह से रिएक्शंस होती है, बैलेंस नहीं कर सकते हो, बैलेंस कोई ज़रूरत नहीं है वैसे यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका जो, अ, कि पता क्या चलता है कि हाँ जो वो रेड वेपर्स निकल रही हैं, वो जो कंपाउंड बन रहा है C R O two C L two chromyl chloride ही से ही बोलते हैं, ठीक है, यही आपका क्या है, क्रोमाइल क्लोराइड है। तो ये, ये भी पूछा जा सकता है, इस पर भी क्वेश्चन आ सकता है। तो रेड वेपर्स मिलेंगी तो इसको आप पता चल जाए कि हाँ वहाँ पर सी एल माइनस प्रेजेंट रहा होगा, ठीक है। अगर वैसे ही अगर मैं बात करूँ किसकी, एक और एनायन की बात करूँ तो वो क्या है आपका एन ओ थ्री माइनस है, लेट सपोज, ठीक है। एन ओ थ्री माइनस आपको पता है इनकी ब्राउन फ्यूम्स होती हैं, कैसी होती हैं, ब्राउन फ्यूम्स होती हैं। और अगर मैं कंफर्मेटरी टेस्ट की बात करूं तो अगर आपका कोई नाइट्रेट का कोई सोर्स है, सॉल्ट है, तो हम इसको किससे, ब्राउन रिंग टेस्ट से आइडेंटिफाई कर लेते हैं, किससे, ब्राउन रिंग। और ये इंपॉर्टेंट है, आया हुआ भी है, ब्राउन रिंग टेस्ट, ब्राउन रिंग टेस्ट, और बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए। अब ब्राउन रिंग टेस्ट में क्या होता है कि हम क्या करते हैं, जो मेरा नाइट्राइट का, नाइट्रेट का जो सॉल्ट है उसको सबसे पहले हम ट्रीट करवाते हैं किससे, मान लो एच टू एस ओ फोर से अगर वो रिएक्ट कर रहा है, ठीक है, एन ओ एन ओ थ्री जो है, मान लो ये है आपके पास सॉल्ट, इसको आपने एच टू एस ओ फोर के साथ रिएक्ट करवा दिया। हम सल्फ्यूरिक एसिड डालते हैं ना साइड में, टेस्ट ट्यूब के साइड से, तो आपको एक ब्राउन रिंग सी बनती हुई दिखाई देती है। तो होता क्या है, जो नाइट्रेट होते हैं वो पहले क्या बनाते हैं, एच एन ओ थ्री बनाते हैं। यहाँ पर आपके क्या बनाएंगे, वो एच एन ओ थ्री बनाएंगे, और यहाँ पर N A two S O four ये होगा। अब क्या होता है, हम यहाँ पर फेरस सल्फेट यूज करते हैं, ठीक है, aqueous solution of ferrous sulphate. तो फेरस सल्फेट जब रिएक्ट करता है इससे, तो यहाँ पर क्या होगा, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करता है, आपको पता है एच एन ओ थ्री, ठीक है। तो ये फेरस सल्फेट जहाँ पर एफ ई टू है वो क्या करता है, इनको फर्दर क्या करता है, कन्वर्ट करता है किसमें, एफ ई थ्री में, ठीक है। तो यहाँ पर हमें एफ ई थ्री लिख देता हूँ, एक तो एफ ई थ्री प्लस का सल्फ सॉल्ट बन जाएगा आपका, और साथ में साथ में क्या बनेगा आपका एन ओ, एन ओ निकले, एन ओ गैस, ठीक है, ये, ये जो बनेगा, तो यही जो होता है, ये जो बनता है आपका, ये फर्दर क्या करेगा, जो आपका फेरस सल्फेट होगा ना एक्वस वाला, कुछ तो प्रेजेंट होगा ना, कुछ को कन्वर्ट करेगा और कुछ अभी भी सोल्यूशन में होगा, तो इसका जो सोल्यूशन होता है ना एक्वस सॉल्यूशन सल्फेट का, एफ ई एस ओ फोर, ठीक है, एक्वस सॉल्यूशन है ये, इसको जब ये जब एन ओ से रिएक्ट करता है वहाँ पर, तब ये एक कंपाउंड बनाता है जिसको हम ब्राउन, जो एक ब्राउन कॉम्प्लेक्स होता है। क्या होता है वो एफ ई, अगर वाटर प्रेजेंट एक्वस कॉम्प्लेक्स है, वाटर प्रेजेंट हो गई, तो अगर मैं ओवरऑल कॉन्फिग, अ, कंपोजिशन लिखूं इसकी एच टू ओ होल फाइव होता है ऐसा कॉम्प्लेक्स, और यहाँ पर एन ओ होता है, और बाहर आपका एस ओ फोर लगा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो एन ओ होता है वो एन ओ प्लस बोला जाता है, ठीक है, प्लस में होता है। और अगर आप इसकी ऑक्सीजन स्टेट निकालोगे एफ ई की, तो यहाँ पर प्लस वन आ जाती है इसकी। तो ये जो कंपाउंड होता है यही आपका क्या होता है, ब्राउन कलर का होता है, ब्राउन कॉम्प्लेक्स होता है, और यही आपका ब्राउन रिंग मतलब ब्राउन रिंग सी बनाता है, जिसकी वजह से आपको कंफर्म हो जाता है कि हाँ वहाँ पर एन ओ थ्री माइनस प्रेजेंट रहा होगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। तो मेन क्या है आपका, जो यहाँ पर ये एन ओ बन रहा है ना, ये जाके उससे रिएक्ट करके आपका वो बना रहा है, ठीक है। तो सारे जो स्टेप्स हैं वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट है इसमें, ये आपको जरूर ध्यान रखना है, ठीक है। अब अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो जो मेरा नेक्स्ट आयन है वो क्या है, वो है आपका कार्बोनेट, ठीक है। हम कार्बोनेट के बारे में डिस्कस करेंगे, क्या होता है कार्बोनेट आयन, आपका सी ओ थ्री टू नेगेटिव होता है, ठीक है। इसका मान लो अगर आपके पास सॉल्ट है तो अगर आप इसमें एच टू एस ओ फोर डालेंगे सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है। तो ऐसे आपको पता है ये डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, ठीक है। तो जिसका सॉल्ट होगा यहाँ से क्या होगा, डिहाइड्रेशन होगा और आपको सी ओ टू गैस रिलीज होते हुए दिखेगी, ठीक है। सी ओ टू गैस रिलीज होगी, कलरलेस गैस होती है, हमें कैसे पता चलेगा अभी देखते हैं उसको। और साथ में आपका जो भी होगा यहाँ पर सल्फेट आयन, मतलब इसके साथ जो भी आपका कैटायन प्रेजेंट होगा वो एक सल्फेट बना लेगा यहाँ से, और आपका प्लस में यहाँ पर वाटर भी निकलेगा। डिहाइड्रेटिंग एजेंट है ना, तो वाटर तो निकलेगा। अब ये जो सी ओ टू निकली है यहाँ पर, सी ओ टू, जो ये सी ओ टू गैस रिलीज हुई है, आपका बहुत अच्छा टेस्ट होता है। यहाँ पर क्या करते हैं हम इसको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सोल्यूशन में इसको हम पास करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, सी ओ टू को पास करेंगे किससे, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सोल्यूशन से। तो आपको पता है यहाँ पर क्या होता है, ये सोल्यूशन को क्या करता है, मिल्की कर देता है, है ना। मिल्की जो कलर बनता है वो किससे, कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से बनता है, मिल्की, ठीक है। कैल्शियम कार्बोनेट का जो प्रेसिपिटेट हो जा, बनने लग जाता है उसकी वजह से मिल्की हो जाता है, इस सोल्यूशन को मिल्की कर देता है। लेकिन अगेन अगर मैं इसको एक्सेस में डालता रहूँगा, एक्सेस में अगर मैं इसको पास करता रहूँगा तो क्या होगा, यहाँ पर ये जो कैल्शियम कार्बोनेट है वो कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बना लेगा, कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, ठीक है। और ये क्या होता है, एक सॉल्यूबल कंपाउंड, मतलब जो मिल्की कलर है वो डिसअपियर होने लग जाएगा, ये हम बोल सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या होता है, सॉल्यूबल होता है, तो ये सॉल्यूबल हो जाएगा। मतलब अगर पहले देखोगे तो आप क्या होगा, मिल्की कलर सोल्यूशन मिलने लग जाएगा, मिल्की कलर होने लग जाएगा। उसके बाद क्या होगा, जैसे जैसे आप एक्सेस में उसको सी ओ टू को पास करने लग जाओगे तो कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बन जाएगा, जो कि सॉल्यूबल होता है। तो बस ये था। अब अगर मैं ऐसी बात करूँ किसकी, नेक्स्ट वाले आपके एनायन की, तो नेक्स्ट आपको हम सल्फेट की बात कर लेते हैं, एस ओ फोर टू माइनस, ठीक है। तो अगर मैं सल्फेट की बात करूं तो इसको हम कैसे करते हैं, सल्फेट अगर आयन का आपके पास सोर्स है तो उसको आप पहले एच एन ओ थ्री से रिएक्ट करवाओगे, तो यहाँ पर मान लेते हैं आपका यहाँ पर N A two S O four रहा होगा, ठीक है, कुछ इस तरह से। तो आपका एक तो वो बन जाएगा N A two N N O three बन जाएगा। बैलेंस नहीं लिख रहा मैं केमिकल रिएक्शन, बस मैं बता रहा हूँ आपको क्या बनेगा, ठीक है। और साथ में आपका एच टू एस ओ फोर मिल जाएगा आपको, एच टू एस ओ फोर। अब ये जो एच टू एस ओ फोर यहाँ से बना होगा, उस अगर एच टू एस ओ फोर को हम बेरियम सॉल्ट से रिएक्ट करवा दें, ठीक है, बेरियम क्लोराइड से, तो यहाँ पर क्या होगा, बी ए एस ओ फोर बन जाएगा, बी ए एस ओ फोर बन जाएगा, जो कि एक वाइट पी पी टी होता है। बस इससे आपको पता चल जाएगा, ठीक है, वाइट पी पी टी होगा जिससे आपको पता चल जाएगा हाँ वहाँ पर आपका सल्फेट आयन प्रेजेंट रहे होंगे, ठीक है। बेरियम सल्फेट जो होता है एक वाइट पीपीटी बना लेता है। तो ये तो बात थी आपकी सल्फेट आयन की। अब अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट जो है आपका वो है सल्फाइड आयन, ठीक है। अगर हम यहाँ पर सल्फाइड आयन की बात करें, क्या होते हैं, एस टू माइनस की बात करते हैं, ठीक है। लेट सपोज यहाँ पर हम क्या ले लेते हैं, एन ए टू एस ले लेते हैं, ये ले लेते हैं, है ना, बात तो एक ही है। एन ए टू एस ले लिया हमने, यहाँ पर सल्फाइड आयन प्रेजेंट है, तो इसका सबसे अच्छा टेस्ट जो है आपका सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड टेस्ट है और एग्जाम में पूछा हुआ है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं इसको, अगर हम सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड क्या होता है, एन ए टू, इसका फॉर्मूला भी याद रखना है आपको, F E C N whole five and N O, ठीक है। ये होता है आपका क्या, सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड। तो सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड जब सल्फाइड सोर्स मिलता है, जनरली हम जो ये सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड टेस्ट है ना, वो सिस्टीन जो आपकी होती है प्रोटीन, उसको पहचानने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। वहाँ पर रेड कलरेशन आता है जब कॉम्प्लेक्स बनता है, लेकिन यहाँ पर जो आपको कॉम्प्लेक्स बनता है उसका कलर, कलर जो आता है आपका क्या बनेगा, N A four F E C N और ये एन ओ एस हो जाएगा, ठीक है। तो इसका जो कलर आता है वो डीप वॉयलेट कलर, पर्पल या वॉयलेट बोल सकते हैं इसको। तो इससे आपको पता चल जाता है कि यहाँ पर क्या होगा, सल्फाइड आयन प्रेजेंट रहे होंगे, ठीक है। तो ये था आपका सल्फाइड का टेस्ट। तो अनायन में आपका इतना ही है, इतना सफिशिएंट रहेगा मेरे हिसाब से। ज़्यादातर वो क्या पूछते हैं, सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड टेस्ट या फिर ब्राउन रिंग टेस्ट से क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ठीक है। 2021 का पेपर देखोगे तो वहाँ पर इन्हीं चीज़ों से क्वेश्चंस आए हुए हैं, ठीक है। तो ये तो बात थी एनायन की। अब हम क्या करेंगे यहाँ पर कुछ, ये तो क्वेश्चंस आ गए, इससे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर कुछ टाइट्रेशंस डिस्कस करेंगे, ठीक है। टाइट्रेशंस आपको पता है, आप क्वेश्चंस देखोगे प्रीवियस ईयर के जैम के, तो वहाँ पर आपको कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन, रेडॉक्स टाइट्रेशन, ठीक है, कुछ प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन या फिर एसिड बेस इंडिकेटर वगैरह पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर हम कुछ इंपॉर्टेंट, जो सबसे इंपॉर्टेंट टाइट्रेशन है यहाँ पर, तो वो है आपकी कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन। कौन सी? कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन। जितना हो सकता है हम वहाँ पर यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन में क्या होता है, जनरली क्या होता है, आपके मेटल आयन के कुछ सॉल्यूशंस होते हैं। ये क्वालि ये क्वालिटेटिव नहीं, ये क्वांटिटेटिव पार्ट आता है आपका, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, मान लो कि सॉल्यूशन में आपकी मेटल आयन प्रेजेंट है, ठीक है, उन मेटल आयंस को आपको सेपरेट करना है और उनको क्वांटिटी, मतलब उसकी क्वांटिटी निकालनी है कितना उसमें, जैसे आप फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपके पास वाटर है, ठीक है, वाटर में आपको पता है मैग्नीशियम कैल्शियम के सॉल्ट्स होते हैं, ठीक है। अब वो क्या होते हैं, जो वाटर को क्या करना आते हैं, हार्ड बनाते हैं, ठीक है। अब लेट सपोज आपको निकालना है कितना मैग्नीशियम का अमाउंट प्रेजेंट है, कितना वहाँ पर कैल्शियम का अमाउंट प्रेजेंट है, तो आप यहाँ पर कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो मेटल आयन होगा कुछ उसका, हम यहाँ पर कॉम्प्लेक्सिंग रिएजेंट यूज़ करते हैं, और जो कॉम्प्लेक्सिंग रिएजेंट यहाँ पर यूज़ करते हैं और हमें जनरली पढ़ना भी है, वो है आपका ई डी टी ए, ठीक है। तो हमारा क्या होगा यहाँ पर, जो आपके सिलेबस में मेंशन भी है, हमें सिर्फ यूजिंग ई डी टी, ई डी टी यही हमारा क्या होगा यहाँ पर टाइट्रेंट होगा, और यही हमारा क्या है, कॉम्प्लेक्सिंग रिएजेंट है, ठीक है, कॉम्प्लेक्सिंग जो मेटल के साथ कॉम्प्लेक्स बना रहा होगा, ठीक है, तो ये तो होता है। अब क्या होता है जनरली कि हाँ EDTA ने कॉम्प्लेक्स बनाया, आपका सारा यहाँ पर मेटल खत्म हो गया, मेटल EDTA कॉम्प्लेक्स बन गया, लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि हाँ वहाँ पर मेटल EDTA कॉम्प्लेक्स ही बन गया, पूरा अपना मेटल क्या है कॉम्प्लेक्स हो चुका है EDTA के साथ, ठीक है। EDTA के बारे में अगर बताऊँ तो हेक्साडेंटेट लिगेंड होता है, आपको पता है इथिलीन डायमीन टेट्रा एसीटेट होता है, ठीक है। हेक्साडेंटेट चिलेटिंग लिगेंड होता है, चिलेशन करता है अच्छे और काफ़ी, अ, स्टेबल कॉम्प्लेक्सेस बनाता है मेटल के साथ। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, अगर मैं इसके कर्व की बात करूँ, पहले कर्व की बात करते हैं फिर हम बात करेंगे कैसे हम इसका इक्विवेलेंस पॉइंट या एंड पॉइंट डिटरमाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर मैं कर्व की बात करूँ, टाइट्रेशन कर्व की, तो कैसा दिखता है वो देख लेते हैं। तो टाइट्रेशन कर्व की बात करूँ तो यहाँ पर क्या होगा, इस एक्सिस पे आप क्या करते हैं, पीएम लेते हैं। जैसे आप पीएच ड्रॉ करते हैं ना, पीएम, तो यहाँ पर आप पीएम लेते हैं। अब पीएम क्या है बेसिकली, पीएम जो है आपका, जैसे आप पीएच होता है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन, मतलब हाइड्रोजन की कितनी कंसंट्रेशन वहाँ पर प्रेजेंट है वो आप इससे डिटरमाइन करते हैं ना पीएच से। तो यहाँ पर हम वही मेटल आयन की क्या कंसंट्रेशन है वो पीएम से। अब पीएम क्या हो जाएगा आपका, पीएम होगा equal to minus log of M, minus log of M N plus, मतलब जो भी उस पर चार्ज रहा होगा, ठीक है। तो यही होगा ना। तो अगर आपको पीएम पता है तो आपको कंसंट्रेशन भी तो पता रहेगी ना, तो ये होगा। तो लेट सपोज कि, और यहाँ पर हम क्या लेते हैं, EDTA, जो भी EDTA ऐड कर रहे हैं उसकी कंसंट्रेशन, मतलब उसका अमाउंट एमएल में, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका बनता है वो कुछ इस तरह का ही ग्राफ बनता है, जैसे आपका स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस का ग्राफ बनता है ना, पीएच, और अगर आप स्ट्रॉन्ग बेस का बनाते हैं तो आपका ऐसे ही बनता है ना ग्राफ, तो सेम ऐसे ही बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर इक्विवेलेंस पॉइंट की बात करूँ तो यहाँ कुछ बीच में लाई करेगा और एंड पॉइंट थोड़ा सा आगे लाई करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये, ये रेंज होती है, ये रेंज डिपेंड करती है किस पे, डिपेंड करती है, ये रेंज जो होती है depend on stability of, stability of metal EDTA complex, ठीक है। जो मेटल EDTA कॉम्प्लेक्स है वो जितना स्टेबल बन रहा होगा उतना ही ये एरिया जो होगा वो आपका ज़्यादा रहेगा और शार्प एंड पॉइंट या शार्प इक्विवेलेंस पॉइंट आपको देखने को मिलेगा। और जितना मेटल EDTA कॉम्प्लेक्स क्या होगा वीक बनेगा, उतना ही आपको क्या बनेगा लेस शार्प वहाँ पर या ब्लरी आपको थोड़ा सा क्या बनेगा, ये रेंज क्या हो जाएगी कम हो जाएगी, तो आपको इक्विवेलेंस पॉइंट जो एंड पॉइंट होगा वो इतना क्लियर नहीं मिलेगा, शार्प नहीं मिलेगा। ये आपको ध्यान रखना था यहाँ पर एक बात। अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि हम कैसे पता लगेगा कि हाँ हमारा इक्विवेलेंस पॉइंट या एंड पॉइंट आ चुका है। तो हम क्या आप करते हैं जनरल टाइट्रेशन में हम कुछ इंडिकेटर्स यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर जो हम इंडिकेटर्स यूज़ करते हैं वो कौन से इंडिकेटर्स यूज़ करते हैं, वो हमारे मेटल आयन इंडिकेटर्स होते हैं, मेटल आयन इंडिकेटर्स।
ठीक है, और आपसे पूछे हुए भी। अब क्या प्रोसेस है, देखो क्या होता है, जैसे मान लो आपका मेटल सॉल्यूशन है, ठीक है, और एक पर्टिकुलर इसमें क्या होता है, पीएच हमें फिक्स रखना पड़ता है थ्रू आउट द रिएक्शन। थोड़ा पीएच अगर इधर उधर होता है ना तो फिर इंडिकेटर का कलर चेंज होने लग जाता है। आपको पता है पीएच पे डिपेंड करता है कलर इंडिकेटर्स का। तो यहाँ पर हम कुछ बफर सॉल्यूशन यूज़ करते हैं जो हम थ्रू आउट द रिएक्शन जो हमारे टाइट्रेशन होती है वहाँ पर जो पीएच होता है वो कांस्टेंट रखने की कोशिश करते हैं ताकि ज़्यादा एरर ना आए टाइट्रेशन में, ठीक है, ये पार्ट होता है। तो यहाँ मेटल आयन इंडिकेटर्स यूज़ करते हैं। तो होता क्या, अगर मैं थ्योरी की बात करूँ तो क्या होगा, पहले हमारा क्या किया, हमने इंडिकेटर मिला दिया, हमारा मेटल इंडिकेटर है, ठीक है, इंडिकेटर क्या करेगा, इंडिकेटर भी कॉम्प्लेक्स बना सकता है मेटल के साथ। तो मेटल का जो सोल्यूशन था उसमें हमने जैसे ही इंडिकेटर डाला तो वहाँ पर मेटल इंडिकेटर कॉम्प्लेक्स बना होगा और उसका कुछ पर्टिकुलर कलर होगा, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, इसको ईडीटी के साथ रिएक्ट करवाना शुरू किया, ईडीटीए डालना शुरू किया। अब क्या होगा, ईडीटीए इंडिकेटर को रिप्लेस करके मेटल के साथ कॉम्प्लेक्स बनाने लग जाएगा, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पर, मेटल ईडीटीए कॉम्प्लेक्स बन जाएगा और प्लस आपका इंडिकेटर बन जाएगा। अब मैंने यहाँ पे रिवर्सिबल का साइन लगा दिया है। अब यहाँ पर रिवर्सिबल अभी तो लगा दिया, लेकिन ये डायरेक्शन फॉरवर्ड कब रहेगी, जब आपका मेटल ईडीटीए कॉम्प्लेक्स ज़्यादा स्टेबल हो as compare to metal indicator complex, ठीक है। अगर इससे ज़्यादा स्टेबल है तभी आपकी रिएक्शन फॉरवर्ड में जाएगी, ठीक है। तो जनरली हम यही चाहते हैं कि जो हमारी स्टेबिलिटी हो तभी हमारी टाइट्रेशन ये सक्सेसफुली हो पाएगी। तो मेटल ईडीटीए की जो स्टेबिलिटी हो वो ज़्यादा हो मेटल इंडिकेटर से, तभी ये क्या करेगा, पूरा का पूरा रिप्लेस कर पाएगा। तो ये कंडीशन ज़रूरी हो जाती है कि जो मेटल इंडिकेटर कॉम्प्लेक्स बना रहा है वो वीक कॉम्प्लेक्स बनाना चाहिए, ज़्यादा वीक ना हो, थोड़ी बहुत स्टेबिलिटी होनी चाहिए ना, तभी तो कलर आएगा, तभी तो टाइट्रेशन हो पाएगी। अगर वो डिकम्पोज हो जाएगा तो वहाँ पर हमारी टाइट्रेशन में बहुत ज़्यादा एरर आ जाएगा। तो कुछ स्टेबिलिटी होनी चाहिए, लेकिन मेटल ईडीटीए से कम स्टेबिलिटी होनी चाहिए, ये एक नेसेसरी कंडीशन है, इसको ध्यान रखना है। तो ईडीटीए ने रिप्लेस किया। अब क्या होगा, पहले कुछ और कलर था यहाँ पर और बाद में जैसे ही ये फ्री इंडिकेटर आ जाएगा, फ्री इंडिकेटर का अलग कुछ कलर आएगा, तो हम वहाँ पर पहचान लेंगे कि हाँ हमारा एंड पॉइंट या एंड पॉइंट ही, इक्विवेलेंस पॉइंट तो डिटरमाइन करना बहुत मुश्किल काम होता है, एंड पॉइंट हम वहाँ से डिटरमाइन कर लेते हैं, ठीक है, और ज़्यादा एरर नहीं आता है। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कुछ इंडिकेटर्स की। तो कुछ इंडिकेटर्स अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो पहला जो सबसे फेमस इंडिकेटर है, आपने लैब वगैरह में भी यूज़ किया होगा, वो क्या होता है, सोलोक्रोम ब्लैक, सोलोक्रोम ब्लैक, ठीक है, टी, या तो इसको हम क्या बोलते हैं, इरायोक्रोम ब्लैक टी भी बोलते हैं, इरायोक्रोम ब्लैक टी, ठीक है। और इसको हम क्या करते हैं, इसकी अगर हम पीएच रेंज की बात करूं तो इसको हम सेवन टू इलेवन पीएच रेंज तक यूज़ करते हैं और लेस देन 6.5 से यूज़ नहीं करते। अगर पीएच क्या हो, इफ, इसमें लिख देते हैं एक line, if pH is less than 6.5, नो यूज, ठीक है। क्या होगा, सोलोक्रोम ब्लैक का कोई यूज़ नहीं होगा, नहीं यूज़ कर सकते हम अगर पीएच क्या हो मेरा लेस देन 6.5 हो जाए। और अगर मैं क्या करूं, इसकी रेंज की बात करूं, किस रेंज में ये यूज़ किया जाता है, तो यहाँ पर ये used in the range, range seven to eleven, eleven seven से लेके इलेवन पी एच की रेंज में यूज़ किया जाता है। और इसके अगर कलर चेंज की बात करें इसमें, तो ये रेड टू ब्लू होता है, red to blue colour change करता है, मतलब कि रेड कॉम्प्लेक्स बना लेता है। जनरली अगर मैं मैग्नीशियम टाइट्रेशन की बात करूँ, मैग्नीशियम आयंस की, तो वहाँ पर रेड कॉम्प्लेक्स बनाएगा मैग्नीशियम कैल्शियम के साथ में, और क्या होगा जब एंड पॉइंट आएगा तब वहाँ पर ये ब्लू में चेंज हो जाएगा, ठीक है। ये तो बात थी कि सोलोक्रोम ब्लैक, ब्लैक या फिर एराइक्रोम ब्लैक टी एक ही नाम है, और ये जनरली हम सबसे ज़्यादा यही यूज़ करते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो वो क्या है मेरा methyl, methyl thymol blue, methyl thymol blue, ठीक है। ये इतने मतलब फेमिलियर नहीं होंगे आप लोगों को, तो ये जनरली मतलब कुछ जो एनालिटिकल की बुक्स होती हैं उसमें ही दिए हुए होते हैं, और जनरली हम लैब में ज़्यादातर इसी से काम चला लेते हैं, ठीक है। हम ज़्यादातर हम देखोगे आप लैब में आपसे टाइट्रेशन जो करवाई भी होगी मैग्नीशियम कैल्शियम की ही करवाई होगी, और मैग्नीशियम कैल्शियम में आपका यही आपका यूज़ हो जाता है, ठीक है। मिथाइल थाइमोल ब्लू की बात करूँ तो इसको बहुत ज़ीरो से लेके ट्वेल्व पी एच तक यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट आयंस के लिए यूज़ किया जाता है, ज़ीरो टू ट्वेल्व पी एच की तरफ यूज़ किया जाता है। अगर मैं बात करूँ इस तरफ, इस मतलब एसिडिक पीएच की बात करूं, अगर ज़ीरो के साइड वाली पीएच की बात करूं, तो इसका कलर चेंज जो होता है वो ब्लू टू येलो होता है, ठीक है। वहीं अगर मैं बात करूं एल्कलिन साइड वाली रेंज में, ठीक है, ट्वेल्व के उस तरफ, तो यहाँ पर जो कलर चेंज होगा इस तरफ, तो यहाँ पर इसको बोलेंगे ब्लू टू कलरलेस, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी थी, ये थी बस, यहाँ पर इतना आपको ध्यान रखना है इसमें मिथाइल थाइमोल ब्लू में, ठीक है। ये सारे के सारे आपके कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन में यूज़ किए जा सकते हैं। फिर अगर मैं बात करूँ थर्ड की, तो यहाँ पर एक होता है आपका थाइमोल थैलीन, थाइमोल थैलीन, ठीक है, थाइमोल्थैलिन कॉम्प्लेक्सोन भी बोल देते हैं इनको। तो इसकी अगर मैं बात करूँ तो इसकी जो आपकी रेंज होती है वो इसको जनरली हम इन एल्कलीन मीडियम ही यूज़ करते हैं, in alkaline range, in alkaline, ठीक है, एल्कलीन रेंज में यूज़ करते हैं, मतलब पीएच जो होगा वो सेवन एट से ऊपर ही होगा, ठीक है, एसिडिक रेंज में हम इसको यूज़ नहीं करते हैं। थाइमोल्थैलिन को हम इन एल्कलीन मीडियम यूज़ करेंगे। और इसके अगर कलर चेंज की बात करूँ तो ब्लू टू कलरलेस ही होता है, ब्लू टू कलरलेस। तो रेंज आपको ध्यान रखनी है, एग्जाम में आपसे पूछी जा सकती है। फिर अगर मैं बात करूँ यहाँ पर एक और है, लास्ट देख लेते हैं, क्या पता इनमें से ही पूछ ले आपसे, इसलिए मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ आपको। तो फोर्थ की अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो फोर्थ है आपका कौन सा, सोलोक्रोम डार्क ब्लू, ठीक है, सोलोक्रोम डार्क ब्लू, ठीक है, सोलोक्रोम डार्क ब्लू। अब इसकी रेंज की बात करूं तो इसकी जो रेंज होती है पीएच की वो 7.4 से लेकर आपकी 13 तक भी हो सकती है, ठीक है, 7.4 से 13 के बीच में यूज़ किया जा सकता है। और अगर इसके कलर चेंज की बात करें तो इसका कलर चेंज आपका होता है पिंक टू ब्लू, ठीक है, इसके कलर चेंज की अगर बात करूं तो पिंक से लेके ब्लू तक हो सकता है, पिंक टू ब्लू हो जाएगा। तो ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है, याद रखना है, याद ही करना पड़ेगा ना ये तो, ठीक है। अगर आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो तो आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाता है, लेकिन थ्योरेटिकली इन चीज़ों को पढ़ना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो आपको थोड़ा सा याद रखना पड़ेगा। अब हम देख लेते हैं क्वेश्चन इसके ऊपर। तो जैम में पूछा हुआ है, कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन के ऊपर काफ़ी क्वेश्चन आए हुए हैं जैम में, ठीक है। JAM 2018 का क्वेश्चन है, क्या बोला, choose the correct answer with respect to the magnesium EDTA complex की, मतलब टाइट्रेशन की बात हो रही है, carried out in the pH range बोल दिया सेवन टू टेन पॉइंट फाइव, ठीक है, सेवन से लेके टेन पॉइंट फाइव में कौन सा आपका होता है, उसने बोल भी दिया सोलोक्रोम ब्लैक एज इंडिकेटर, है ना। अभी हमने देखा सात से लेके ग्यारह तक ये आप यूज़ कर सकते हो। अब उसने ए क्या बोला यहाँ पर कि magnesium indicator complex is more stable than the magnesium EDTA complex. तो सही बात है, गलत है ना, मैंने बताया था आपको कि अगर टाइट्रेशन सक्सेसफुली होनी चाहिए उसके लिए आपका जो मैग्नीशियम इंडिकेटर कॉम्प्लेक्स है वो लेस स्टेबल होना चाहिए, ना कि मोर स्टेबल, है ना, तभी तो आगे रिएक्शन होगी। तो उसका बोला at the end point the colour change from red to blue, तो बिल्कुल सही बात है, है ना, रेड कलर का कॉम्प्लेक्स होता है मैग्नीशियम, एंड पॉइंट में क्या हो जाएगा, वो ब्लू में चेंज हो जाएगा। फिर बोला after the end point the colour of the solution is due to the indicator, तो बिल्कुल सही बात है। अब जो मैग्नीशियम इंडिकेटर का जो कॉम्प्लेक्स बना होगा तो टूट गया होगा ना, वो तो टूट गया होगा। तो अब जो कलर आता है वो सारा का सारा इंडिकेटर की वजह से ही आता है, ये आपको ध्यान रखना है। अब डी क्या बोला, pH range of seven to ten point five is necessary for क्या है, deserving the specific colour change. तो बिल्कुल सही बात है ये, observing the specific colour change, तो बिल्कुल सही बात है। पीएच रेंज यहाँ जब ये होगी ना, तभी आप ये वाला कलर जो ये रेड टू ब्लू बताया मैंने, ये कलर चेंज ऑब्जर्व कर पाओगे, ठीक है। मैंने बताया जो इंडिकेटर्स होते हैं पीएच सेंसिटिव होते हैं और ये डिफरेंट डिफरेंट पीएच पे आपके अपने हाइड्रोजन दे देते हैं और क्या होता है ये अलग अलग कलर शो कर सकते हैं, तो इसका आपको ध्यान रखना था। तो ये तो बात हो गई किसकी हमारी, इसको क्वेश्चन की। अब जो हम यहाँ पर नेक्स्ट टाइट्रेशन की बात करेंगे वो कौन सी होगी आपकी, रिडॉक्स टाइट्रेशन, ठीक है। नेक्स्ट टाइट्रेशन की बात करते हैं यहाँ पर, रिडॉक्स टाइट्रेशन, ठीक है। अब रिडॉक्स आपको पता है ऑक्सीडेशन और रिडक्शन, ठीक है। तो यहाँ पर एक ऑक्सीडाइज स्पीसीज होगी, एक रिड्यूस, मतलब एक तरह का एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा जो किसी का ऑक्सीडेशन कर रहा होगा किसी रिड्यूस स्पीसीज का, ठीक है। इस तरह से हम इसको इंटरप्रेट करेंगे। लेट सपोज आपके पास कोई ए एक ऑक्सीडाइजिंग है, इसको मैं ऑक्सीडाइजिंग वन से डिनोट कर रहा हूँ, प्लस यहाँ पर बी आपकी रिड्यूसिंग स्पीशीज है, ठीक है, इसको टू से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। अब क्या होगा, जब रिएक्शन हो जाएगी तो जो ऑक्सीडाइज वाली है वो रिड्यूस हो जाएगी, अपनी रिड्यूस फॉर्म में चेंज हो जाएगी, और जो रिड्यूस, रिड्यूस वाली है वो ऑक्सीडाइज फॉर्म में चेंज हो जाएगी। तो यहाँ पर बी ऑक्सीडाइज को टू प्लस ए रिड्यूस वन, ठीक है। इस तरह से हम एक जनरल इक्वेशन लिख देते हैं। तो यहाँ पर हुआ ये इक्वेशन हो गई। अब क्या होगा, एट इक्वे जनरली हम जो मॉनिटर करते हैं यहाँ पर जो एंड पॉइंट या इक्विवेलेंस पॉइंट मॉनिटर करते हैं ना, वो इनके ऑक्सीडेशन पोटेंशियल के बेसिस पे करते हैं। ऑक्सीडेशन या फिर रिडक्शन पोटेंशियल को की मेजरमेंट करते हुए करते हैं। अब देखो सुनो, लेट सपोज आपके पास ये सोल्यूशन था एक इस, अ, रिड्यूस स्पीशीज़ का, ठीक है। हमने क्या किया, इसका कुछ रिडक्शन पोटेंशियल फिर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होगा उस पर्टिकुलर सोल्यूशन का। मान लो ये प्लस टू में है, प्लस थ्री में है, प्लस जो भी प्लस एन में है। अब होगा क्या, यहाँ पर हमने डाला ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, वहाँ डालना, इसका अलग कुछ ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होगा, ठीक है। जैसे जैसे हम यहाँ पर इसको ऐड करते जाएँगे तो रिडक्शन पोटेंशियल फिर ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो होगा वो चेंज होगा, चेंज होगा तो क्या होगा, जब ये पूरा का पूरा अपना ऑक्सीडाइज फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है, तो एक पर्टिकुलर हमें एक, अ, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल वहाँ पर मिलेगा। तो वो चीज़ हम कैसे डिटरमाइन करेंगे वो अभी हम देखेंगे, ठीक है। एज अ मतलब यूज़ ऑफ इंडिकेटर हम यूज़ करते हैं, ठीक है, इक्विवेलेंस पॉइंट डिटरमाइन करने के लिए। तो जनरली आप देख रहे हैं हम यहाँ पर मॉनिटर क्या कर रहे हैं, मॉनिटर हम यही कर रहे हैं कि ऑक्सीडेशन पोटेंशियल जो हमारा पोटेंशियल है वो किस तरह से चेंज हो रहा है। तो हम पोटेंशियल की मेजरमेंट ही करते हैं विद रिस्पेक्ट टू टाइट्रेंट, जो आप ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ऐड करते हैं उसके रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो अब अगर मैं इसकी बात करूँ इक्विवेलेंस, एट इक्विवेलेंस पॉइंट देखो क्या होता है। एट इक्विवेलेंस पॉइंट जो आपका पोटेंशियल है आप कैसे निकालोगे, इस इक्वेशन, अगर ऐसी इक्वेशन आपको दे रखी है तो B E one naught plus A E two naught divide by A plus B, ये एक्सप्रेशन आप यूज़ कर लेंगे एट इक्विवेलेंस पॉइंट अगर आपको पोटेंशियल डिटरमाइन करना है रेडॉक्स टाइट्रेशंस में, ठीक है। अब ये ई वन जो है आपका वो ऑक्सीडाइजिंग पोटेंशियल है आपका ऑक्सीडाइज स्पीसीज का, और जो ई टू है वो आपका इस वाले कपल का, ये, ये जो वाला जो कपल है इसका आपका ई टू हो जाएगा, और जो आपका ये वाला कपल है, ठीक है, ये वाला, उसका आपका ई वन हो जाएगा, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ई वन नॉट मतलब ये क्या है, स्टैंडर्ड पोटेंशियल्स हैं, नॉट लगाते हैं ना हम स्टैंडर्ड पोटेंशियल से ही, वो तो आपको पता है हर मतलब 25 डिग्री सेल्सियस पे ये क्या होते हैं, डिफाइन होते हैं, तो वो आपको एक, अ, इक्वेशन में दिए ही होंगे, रिएक्शन में दिए हुए होंगे, तो आपको यहाँ पर बस प्लस करना है और उनके कोफिशिएंट से यहाँ पर मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हैं इक्विवेलेंस पॉइंट। अब वो जो इक्विवेलेंस पॉइंट आया है तो ये तो मान लो कलरलेस सोल्यूशंस होंगे, हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा बन रहा है कौन सा नहीं बन रहा है, ठीक है। तो पहले हम इसके कर्व की बात करेंगे और फिर हम इंडिकेटर्स की बात करेंगे, कौन-कौन से हम इंडिकेटर्स यहाँ पर यूज़ करते हैं। तो अगर मैं इसके कर्व की बात करूँ तो यहाँ पर क्या कर लेते हैं हम, अमाउंट ऑफ मतलब यहाँ पर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट इसको ऐसे लिख रहा हूँ मैं, ठीक है, उसका जो भी हम अमाउंट ऐड करेंगे वो इस एक्सिस पे हम ले लेते हैं, और यहाँ पर हमारा पोटेंशियल होता है, ठीक है, ई से डिनोट कर रहा हूँ। तो इसका जो कर्व आता है, अभी हमने जैसे कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन का कर्व देखा था वैसे ही आता है, ठीक है, वैसे ही कुछ बनता है कुछ इस तरह से। और यहाँ पर ये जो रेंज होती है, यहाँ पर आपको कहीं कहीं इक्विवेलेंस पॉइंट देखने को मिलेगा बीच में बिल्कुल, ठीक है, यहाँ पर आपका इक्विवेलेंस पॉइंट आ जाएगा। यहाँ पर आपकी जो होगी, जो आपकी रिड्यूस स्पीसीज की एक्सेस रहेगी, और वहाँ पर आपकी ऑक्सीडाइज स्पीसीज की एक्सेस रहेगी, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। तो ये तो बात थी इक्विवेलेंस पॉइंट की। अब यहाँ पर हम कैसे एंड पॉइंट डिटरमाइन कर सकते हैं, है ना, डिटर्मिनेशन ऑफ एंड पॉइंट देखेंगे। तो वहाँ पर हम पहले बात करते हैं इंडिकेटर्स की। तो जनरली जो हम यहाँ पर इंडिकेटर यूज़ करेंगे उसमें हमारी रिक्वायरमेंट क्या होनी चाहिए, तो किसी आइडियल, आइडियल की बात कर रहा हूँ, कोई अगर आइडियल इंडिकेटर है तो सबसे पहले तो उसका जो पोटेंशियल होना चाहिए वो इनके बीच में लाई करना चाहिए, ठीक है, जो ऑक्सीडाइज स्पीसीज है और जो रिड्यूस स्पीसीज का पोटेंशियल है उनके बीच में ही होना चाहिए, ठीक है, पोटेंशियल, ठीक है। अब ये कौन सा कोई सा भी हो सकता है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल और या फिर रिडक्शन पोटेंशियल, वो डिपेंड करता है आप कौन सा मेजर कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। Potential in between solution titrated, titrated and titrant, टाइट्रेंट, ठीक है, टाइट्रेटेड सॉल्यूशन जो सॉल्यूशन आप टाइट्रेट कर रहे हैं और टाइट्रेंट जो ऐड कर रहे हैं उनके बीच में अगर इसका रिलेशन मतलब इस रेंज में लाई करना चाहिए, इससे यहाँ से लेके यहाँ तक, इस रेंज में अगर लाई कर रहा है आपका किसका पोटेंशियल इंडिकेटर का, तो वो आपका इंडिकेटर आइडियल होगा। और तो और यहाँ पर शार्प कलर चेंज देखने को भी मिलना चाहिए, शार्प कलर चेंज वो तो होना ही चाहिए, हर इंडिकेटर का काम ही यही है शार्प कलर चेंज, तभी तो हम पता लगा सकते हैं कि हमारा एंड पॉइंट या फिर इक्विवेलेंस पॉइंट आ गया है, ठीक है, और इसी पोटेंशियल रेंज में वो शार्प कलर चेंज दिखाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ होता क्या जनरली इंडिकेटर्स की अगर थ्योरी की बात करें तो इंडिकेटर होगा वो ऑक्सीडाइज फॉर्म में भी हो सकता है ना, वो लेट सपोज ऑक्सीडाइज फॉर्म में है, यहाँ पर ऑक्सीडाइज फॉर्म में है पहले वो कुछ पोटेंशियल होगा, उसने क्या किया धीरे धीरे जैसे ही मैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ऐड कर रहा हूँ पोटेंशियल चेंज हो रहा होगा, तो पोटेंशियल अगर इसके लिए भी चेंज हो रहा होगा ना, ये भी तो होगा सोल्यूशन में, पोटेंशियल चेंज हो रहा होगा, लेट सपोज ये ऑक्सीडाइज फॉर्म में इसने इलेक्ट्रॉन गेन करके रिडो-, अपनी रिड्यूस फॉर्म में आ गया ये, ठीक है, रिड्यूस फॉर्म में आ गया इंडिकेटर, इसने क्या किया एन इलेक्ट्रॉन लिए और ये ऑक्सीडाइज फॉर्म से अब रिड्यूस फॉर्म में चला गया। तो यहाँ पर ये है कि इन दोनों फॉर्म में इसका कलर क्या होना चाहिए, डिफरेंट होना चाहिए, ठीक है, डिफरेंट कलर, ये रिक्वायरमेंट है हमारी, तभी तो हमें कलर चेंज ऑब्जर्व होगा। लेट सपोज हमने यहाँ पर टाइट्रेशन एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल लेते हैं जैसे सीरियम फोर प्लस है और उसको हम टाइट्रेशन करवा रहे हैं एफ ई टू प्लस, मतलब यहाँ पर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या है आपका सीरियम फोर है, क्योंकि सीरियम फोर सीरियम थ्री में चेंज होगा और एफ ई टू को ये ऑक्सीडाइज करता है एफ ई थ्री में प्लस सीरियम थ्री प्लस, है ना, इस तरह से है। तो इनका जो होगा, अब मैंने यहाँ पर जो इंडिकेटर यहाँ पर हम जनरली यूज़ करते हैं वो आपका होता है phenanthrene कॉम्प्लेक्स ऑफ आयरन टू या आयरन थ्री, ठीक है। आपका जो एफ ई फिनेंथ्रीन होता है होल थ्राइस थ्री पॉजिटिव, ठीक है, तो ये इसकी ऑक्सीडाइज फॉर्म है और इसमें ये क्या होता है आपका पेल ब्लू कलर का होता है, पेल ब्लू कलर का होता है, और अगर ये एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो ये चेंज हो जाएगा आपका F E phenanthrene whole thrice two plus, और ये क्या होता है डीप रेड कलर का होता है, है ना। ये कॉम्प्लेक्स आपने किसमें चार्ज ट्रांसफर में मैंने बताया था ना आपको, यहाँ पर मेटल टू लिगेंड चार्ज ट्रांसफर की वजह से ही आपका इसका डीप रेड कलर आ रहा होता है, ठीक है। तो ये ऑक्सीडाइज और रिड्यूस फॉर्म में क्या है, अलग अलग कलर शो कर रहा है। और तो और अगर मैं पोटेंशियल की बात करूँ तो एट 1.12 वोल्ट पे क्या होता है, ये कलर चेंज, कलर ट्रांजिशन दिखाता है, कलर ट्रांजिशन, ठीक है। और अब हम बात करते हैं जो हमने ऊपर वाला कपल लिखा है इसके इक्विवेलेंस पॉइंट की। तो इसका जो इक्विवेलेंस पॉइंट होता है ना, अगर इसके आप रिडक्शन पोटेंशियल से निकालोगे तो E one plus E two by two करके निकालोगे तो इसका वन पॉइंट वन आता है, ठीक है, वन पॉइंट वन और ये वन पॉइंट वन टू मतलब बहुत ही आसपास है ना, तो उसमें एक कलर चेंज दिखा देता है और हमें इस कॉम्प्लेक्स को ही जनरली यूज़ करते हैं इस टाइट्रेशन में, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये आपका जो है। और इसमें क्या होता है, इसका नाम अगर मैं बोलूँ, अगर इसका सल्फेट कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, जैसे एफ ई फिनोन्थ्रिलीन टू प्लस है ना, यहाँ पे टू प्लस ना चार्ज आ गया, एस ओ फोर लगा दूँ मैं बाहर, जैसे अगर मैं इसकी बात करूँ एफ ई इसी कॉम्प्लेक्स की, और बाहर अब लगा देते हैं एस ओ फोर, तो ये वही तो है, बस यहाँ पर जब सल्फेट लगा देते हैं तो इसको हम फेरोइन बोलते हैं, यही है आपका फेरोइन, फेरोइन, ठीक है। तो ऐसे ही एग्जाम में ये ऐसे ही नाम दे देता है और आपको पता होना चाहिए। तो फेरोइन भी क्या है, एक रिडॉक्स इंडिकेटर है, उसको हम यूज़ कर सकते हैं। एट वन पॉइंट वन टू वोल्ट ये कलर ट्रांजिशन दिखाता है, और अगर ये रिड्यूस फॉर्म में है तो ये डीप रेड कलर का होगा, और ऑक्सीडाइज फॉर्म में है तो ये पेल ब्लू कलर का होगा, मतलब ब्लू टू रेड इसका ट्रांजिशन या रेड टू ब्लू इसका ट्रांजिशन देखने को आपको मिलेगा, डिपेंड करता है किस फॉर्म में ये एग्जिस्ट करता है, ठीक है। एक आधा और इंडिकेटर वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। तो अगर एक इंडिकेटर और बात करूँ तो आपका होता है डाईफिनाइल अमीन, डाईफिनाइल अमीन, ठीक है। ये जो डाईफिनाइल अमीन है ये आपका फेर मतलब एफ ई टू की टाइट्रेशन अगर मैं डाइक्रोमेट के साथ करवाऊं तो उसमें ज़्यादातर ये यूज़ होता है, ठीक है। तो ये एफ ई टू की टाइट्रेशन विद डाइक्रोमेट, डाइक्रोमेट क्या होता है आपका, C R two O seven negative है ना, क्रोमियम सिक्स प्लस में होता है, तो वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह ही काम करता है, तो इसको ऑक्सीडाइज कर देगा एफ ई थ्री में डाइक्रोमेट, ठीक है। इस टाइट्रेशन में इसका हम यूज़ करते हैं डाइफिनाइल का, और ऐसा जो कलर चेंज देखने को मिलता है वो ब्लू टू वायलेट देखने को मिलता है, ब्लू टू वायलेट, ठीक है। एक और है आपका मिथाइलिन ब्लू, ठीक है, मिथाइलिन ब्लू भी है आपका। थर्ड क्या है, मिथाइलिन ब्लू। तो इस इंडिकेटर में क्या होता है, ये भी एक रिडॉक्स इंडिकेटर है और इस पे तो क्वेश्चन भी आया हुआ है, ठीक है। ऐसे आपके मतलब बहुत सारे दे दिए तीन चार वहाँ पर ये ना, आप पूछा था कौन सा इसमें से रिडॉक्स टाइट्रे इंडिकेटर, रिडॉक्स इंडिकेटर है। तो इसकी बात करूँ अगर मिथाइलिन ब्लू की, तो इसका जो कलर चेंज होता है रिड्यूस फॉर्म में बात करूँ अगर मैं रिड्यूस्ड फॉर्म में, तो ये कलरलेस होता है, और ऑक्सीडाइज फॉर्म की बात करूं, ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म की, तो ये ब्लू कलर का होता है, ठीक है। ऑक्सीडाइज फॉर्म में ब्लू होगा और रिड्यूस फॉर्म में ये कलरलेस होगा, ठीक है। तो ये बात थी हमारी किसकी, रेडॉक्स टाइट्रेशन की। तो नेक्स्ट हम टाइट्रेशन की बात करते हैं अपनी किसकी, प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन की। थर्ड क्या है अपनी, प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन, ठीक है। प्रेसिपिटेशन टाइट्रेशन में क्या होता है, क्या होगा, कोई आपका मान लो टाइट्रेंट है, वो किसी जो आपका एनालाइट है उसके साथ कोई प्रेसिपिटेट बना रहा हो, ठीक है। अगर आपको उसका अमाउंट निकालना है किसी सॉल्ट में, ले-, लेट सपोज आपका एन ए सी एल है, वहाँ पर क्लोराइड आयन प्रेजेंट है, ठीक है। आपको क्लोराइड आयन की कंसंट्रेशन निकालनी है, आपको पता है ए जी एन ओ थ्री जो होता है वो क्लोराइड को प्रेसिपिटेट कर देता है, ए जी सी एल बन जाता है एक वाइट प्रेसिपिटेट, है ना। तो जैसे जैसे वो पूरा आपका प्रेसिपिटेट बन जाएगा आपको उसका अमाउंट पता चल जाएगा। तो इस तरह से तो जनरली हम जो यहाँ पर टाइट्रेंट यूज़ करते हैं वो ए जी एन ओ थ्री वाली ही टाइट्रेशन यहाँ पर हम पढ़ते हैं, ठीक है। होता क्या है सिंपल, अभी जैसे मैंने बताया आपको वही हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। आपके पास एन ए सी एल है प्लस आपने उसमें ए जी एन ओ थ्री डाल दिया, तो आपको यहाँ पर क्या मिल गया, ए जी सी एल मिल गया प्लस आपको एन ए एन ओ थ्री मिल जाएगा, ठीक है। और ये क्या होता है आपका पी पी टी होता है, यहाँ से प्रेसिपिटेशन हो जाएगा। अब अगर मैं इसके इक्विवेलेंस पॉइंट की बात करूं तो एट इक्विवेलेंस पॉइंट क्या होगा, जितना आपका Cl होगा उतना ही Ag प्लस से रिएक्ट किया होगा ना, तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं Cl माइनस की कंसंट्रेशन जो होगी वो AgCl प्लस की कंसंट्रेशन के बराबर होनी चाहिए, है ना, इसके बराबर होना चाहिए। और ये इक्वल किसके होता है आपके अंडर रूट ऑफ के एस पी ऑफ ए जी सी एल, इसी के बराबर होता है ना। आपको पता है ए जी सी एल जो होता है आपका स्पेरिंगली सॉल्युबल सॉल्ट होता है और आपका डिसोसिएट करता है आपका सी एल माइनस में और प्लस ए जी प्लस में, ठीक है। अगर इन दोनों के कंसंट्रेशन बराबर हैं तो हम इनकी सॉल्युबिलिटी एस एस लेके चलते हैं कि नहीं चलते हैं, और यहाँ से आप इसका इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिखोगे के एस पी तो वो क्या आ जाएगा, एस स्क्वायर के बराबर है, क्योंकि ये तो सॉलिड होता है, सॉलिड कंसंट्रेशन लेते नहीं है। अब एस की वैल्यू निकालोगे तो अंडर रूट ऑफ के एस पी तो आएगी, तो वही मैंने वहाँ पर लिखा है, ठीक है। तो आप ऐसे इसका इक्विवेलेंस पॉइंट निकाल सकते हो, के एस पी तो आपको पता ही होगा, किसी भी जो प्रेसिपिटेट बन रहा है अगर उसका के एस पी आपको पता है तो आप इजीली निकाल सकते हो। आपको ये तो पता ही है आपने ए जी प्लस कितना ऐड किया है, तो वहाँ से आपको सी एल माइनस भी मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम यहाँ पर इक्विवेलेंस पॉइंट पे डिटरमाइन, अब डिटर्मिनेशन करते हैं एंड पॉइंट कैसे हम डिटरमाइन कर सकते हैं। तो अगेन वही बात है, प्रेसिपिटेट बना, कंप्लीट हुआ नहीं हुआ, तो उसके लिए हमें कुछ इंडिकेटर की जरूरत तो पड़ेगी ना, कुछ ना कुछ तो हो-, देखना पड़ेगा ना हमें। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, हम देखते हैं हम डिटर्मिनेशन कैसे कर सकते हैं। Determination of Determination of end point, end point कैसे हम एंड पॉइंट को डिटरमाइन करें, ठीक है। तो बहुत सारे मेथड होते हैं, यहाँ पर मैं तीन डिस्कस करूँगा, ठीक है। फर्स्ट की बात करूँ तो formation of, formation of coloured PPT, ठीक है, फॉर्मेशन ऑफ कलर्ड प्रेसिपिटेट। अब इसमें कलर्ड प्रेसिपिटेट कोई कोई रिएजेंट, तो इसमें हम कुछ रिएजेंट यूज करते हैं जो कलर प्रेसिपिटेट बना सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के की बात करूँ तो हमारा के टू सी आर ओ फोर जो होता है, इसी टाइट्रेशन में आपका कलर, मतलब जो ए जी के साथ ये कलर प्रेसिपिटेट बना लेता है, येलो कलर का प्रेसिपिटेट वहाँ पर बनाता है ये, ठीक है। के टू सी आर ओ फोर हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। अब देखो क्या होगा, कैसे कर सकते हैं इसको। मान लो हमने एन ए सी एल बनाया, ए जी सी एल बना, ठीक है, ए जी सी एल बन गया, आपका प्रेसिपिटेशन कंप्लीट हो गया। जब आप फर्दर ए जी एन ओ थ्री वहाँ पे ऐड करोगे तो वो ए जी प्लस जो होंगे वो इससे रिएक्ट करने लग जाएंगे, क्योंकि इंडिकेटर प्रेजेंट होगा। पहले तो आपका सी एल जो भी आपका एनालाइट था वो रिएक्ट कर रहा था, लेकिन at the after the equivalence point क्या होगा, आपका जो ए जी प्लस जो आप एक्सेस में डाल रहे हो उससे ये रिएक्ट करेगा, और जैसे ही आपका इसका कलरेशन आने लग जाएगा येलो ऑरेंज, वैसे ही आपको पता चल जाएगा कि हाँ मेरी प्रेसिपिटेशन कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह से होता है। सेकंड अगर मैं बात करूँ, और इसी को हम बोलते हैं मोहर्स मेथड, ये मेथड भी याद रखना है आपको, इसका नाम याद रखना है, मोहर्स मेथड भी बोलते हैं इसको, ठीक है, मोहर्स मेथड भी बोलते हैं इसको। सेकंड हम बात करेंगे जो कि इंपॉर्टेंट और एग्जाम में एक बार पूछा हुआ भी है, वोल्हार्ड्स मेथड, ठीक है, वोल्हार्ड मेथड क्या होता है इसमें। इसमें जो अगर मैं ऐसी बात करूँ फॉर्मेशन जैसा कलर था, इसमें होता है formation of soluble compound, formation of coloured soluble compound, formation of coloured soluble compound, soluble compound, ठीक है, सॉल्युबल कलर्ड सॉल्युबल कंपाउंड बनता है इसमें। और इसमें हम क्या करते हैं, देखो इसको समझना थोड़ा सा। इसमें हम क्या करते हैं, जनरली हम टाइट्रेशन करते हैं ए जी प्लस आयंस की, ठीक है, विद एस सी एन माइनस, मतलब थायोसाइनेट आयंस या थायोसाइनेट का कोई भी सॉल्ट, जैसे आपका के एस सी एन माइनस हो गया या फिर के एस सी एन हो गया या फिर आपका N H four S C N हो जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, आपने क्या लिया यहाँ पर ए जी प्लस लिया, ए जी प्लस की आप टाइट्रेशन कर रहे होंगे किसके साथ, लेट सपोज के एस सी एन के साथ कर रहे हैं, या तो आप यहाँ पर इसको एस सी एन नेगेटिव ही लिख लीजिए, ठीक है। तो आपका पता है ये आपका ए जी के साथ प्रेसिपिटेट बनाता है, तो यहाँ से आपको मिलेगा क्या, ए जी एस सी एन, ये मिलेगा। ये क्या है आपका पीपीटी है। अब ये पीपीटी मिल गया। अब यहाँ पर हम यूज़ करते हैं कुछ इंडिकेटर। इंडिकेटर हम यहाँ पर क्या यूज़ करते हैं, या तो आपका फेरिक नाइट्रेट, फेरिक नाइट्रेट या अब आपका अमोनियम फेरिक सल्फेट, ठीक है। मतलब आपका basically F E three plus का कोई सॉल्ट यहाँ पर हम यूज़ करते हैं एज अ इंडिकेटर। अब क्या हुआ, जैसे इसने, इसने पूरा कॉम्प्लेक्स कर लिया, अब फर्दर आप जब एक्सेस में डालोगे, एक्सेस जैसे एच सी एन की डालोगे तो वो आप रिएक्ट किससे करेगी, जो आपका इंडिकेटर प्रेजेंट होगा, मतलब एफ ई थ्री प्लस जो होगा उसके साथ रिएक्ट करेगी, एफ ई थ्री प्लस के साथ। तो जैसे इसके साथ रिएक्ट करेगा तो एक कॉम्प्लेक्स बन जाएगा आपका F E H C N whole thrice, ठीक है। और ये आपको पता है कलर्ड होता है, कैसा होता है आपका, कलर्ड होता है, रेड ब्राउन कलर दिखाता है आपको, ये रेड ब्राउन कलर का ये होता है। तो जैसे ही आपका ये कलर बनने लग जाएगा आपको पता चल जाएगा कि हाँ ए जी प्लस की जो वहाँ पर टाइट्रेशन हो रही थी वो कंप्लीट हो गई, मतलब प्रेसिपिटेशन वहाँ पर कंप्लीट हो गया ए जी प्लस का। तो हम जनरल टाइट्रेशन तो ए जी प्लस ही कर रहे होते हैं, लेकिन हम सी एल माइनस और बी आर माइनस मतलब हेलाइड्स को भी डिटरमाइन कर सकते हैं इस, इस मेथड से। कैसे, लेट सपोज आपको कोई क्लोराइड का सोल्यूशन मिला, आपने उसको एक्सेस ए जी एन ओ थ्री से रिएक्ट करवा दिया, अब वहाँ पर ए जी प्लस की एक्सेस हो गई ना, अब वो जो एक्सेस है वो आप इससे इस मेथड को यूज़ कर लीजिए, आपको एक्सेस का पता लग जाएगा, आपको अमाउंट पूरा पता ही है, उसमें से नेगेटिव मतलब सब्सट्रैक्ट करके आपको पता चल जाएगा कि हाँ वहाँ पर कितना सी एल माइनस या बी आर माइनस प्रेजेंट रहा होगा। तो डिटर्मिनेशन हम कर सकते हैं इसमें, इस मेथड से सी एल माइनस और बी आर माइनस की भी, लेकिन जो यहाँ पर जो जिसकी हम टाइट्रेशन करते हैं वो हमारा ए जी प्लस, मतलब ए जी प्लस को भी हम निकाल सकते हैं यहाँ से, ठीक है। अमाउंट जो हम बेसिकली निकाल रहे होते हैं ए जी प्लस का, और इनडायरेक्टली हम सी एल माइनस और बी आर माइनस का भी यहाँ पर टाइट्रेशन कर रहे होते हैं। अब अगर मैं थर्ड की बात करूँ, थर्ड जो होते हैं हम यूज़ करते हैं कुछ एड्जॉर्प्शन इंडिकेटर्स, ठीक है, यूज ऑफ एड्जॉर्प्शन इंडिकेटर्स, ठीक है, कुछ एड्जॉर्प्शन इंडिकेटर्स, और इसका जो ये दिया था वो के फजान ने, ठीक है, उनका मेथड है ये, के फजान्स मेथड। तो यहाँ पर एड्जॉर्प्शन अब क्या होता है, एड्जॉर्प्शन आपको फिनोमेना पता है कि कुछ सरफेस फिनोमेना होता है, किसी चीज़ को एड्जॉर्ब कर लेना अपने सरफेस के ऊपर। तो ये क्या करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर कुछ ऐसे होते हैं जो प्रेसिपिटेट होता है ना, जो आपका इंडिकेटर होता है, indicator, indicator adsorbed by, adsorbed by, absorbed by precipitate. जो आपका प्रेसिपिटेट बनेगा ना वो इंडिकेटर को ही एड्जॉर्ब कर लेगा, इंडिकेटर को एड्जॉर्ब करेगा तो वहां पर फ्री इंडिकेटर होगा, उसका कुछ कलर होगा, एड्जॉर्ब कर लेगा तो उस प्रेसिपिटेट इंडिकेटर जो बन रहा होगा ना, एड्जॉर्प्शन हो रहा होगा, उसका अलग कलर आएगा, तो आपको पता चल जाएगा। तो यहाँ पर जो हम इंडिकेटर यूज करते हैं वो आप देख लो एक बार, वो इंपॉर्टेंट है। तो जो हम यहाँ पर इंडिकेटर यूज करते हैं वो आपके होते हैं एक तो आपके एसिड डाइज होती हैं, एसिड डाइज जिसमें आपकी फ्लोरेसिन सीरीज जो होती है वो आती है, फ्लोरिसीन, ठीक है, फ्लोरीन, फ्लो, फ्लोरिसीन सीरीज जो होती है वो आपकी आती है, जिसमें यूसिन वगैरह भी आती हैं। और आपकी बेसिक डाइज भी यूज़ कर सकते हैं, जिसमें आपकी रोडामीन सीरीज आती है, बेसिक डाइज इसमें आपकी रोडामीन सीरीज आती है, ठीक है, रोडामीन सिक्स जी वगैरह ऐसे करके। तो रोडामीन जो होती हैं वो बेसिक डाइज वो यूज़ कर सकते हो, और फ्लोरेसिन वगैरह जो एसिड डाइज होती हैं वो भी एज ए इंडिकेटर इस प्रोसेस में आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमारी टाइट्रेशन खत्म हो गई। एसिड बेस्ड टाइट्रेशन से भी उसमें जो इंडिकेटर्स यूज़ होते हैं वो भी पूछे जाते हैं, वो कॉमन होते हैं, आप पढ़ते भी रहते हो, इसलिए हम यहाँ पर वो डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन वो भी इंपॉर्टेंट है आपका। और यहाँ पर हमने जो भी डिस्कस किया वो तो इंपॉर्टेंट है ही। तो ये आपका जैम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। मैंने लास्ट जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखे थे उनके बेसिस पे ये लेक्चर बनाया हुआ है कि हाँ किन किन टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं, थोड़ा और हमने डिटेल में यहाँ पर डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। आई होप आप लोगों को ये हेल्पफुल रहेगा। अभी के लिए हैप्पी लर्निंग।